हेलो बच्चों, नमस्कार, स्वागत है आपका नए लेक्चर में। Optical Isomerism का अगला लेक्चर स्टार्ट कर रहे हैं हम। इसमें हम Optical Isomerism निकालना सीखेंगे, कितने ऑप्टिकल आइसोमर और स्टीरियो आइसोमर वगैरह सीखेंगे सारे, ठीक है। तो ध्यान से देखना बिल्कुल क्या कह रहा हूं मैं। Calculation of number of optical isomer, हमने कैलकुलेशन जीआई सीख लिया, कैलकुलेशन ऑफ ओआई सीख लेंगे, फिर अपन कैलकुलेशन ऑफ स्टीरियो आइसोमर सीख लेंगे, ठीक है। तो ध्यान से देखना, केस वन क्या है, अगर मॉलिक्यूल तुम्हारा अनसिमेट्रिकल है, कैसा है मॉलिक्यूल? अनसिमेट्रिकल है। अनसिमेट्रिकल का मतलब क्या है, तुम मॉलिक्यूल को पकड़ो और दोनों एंड से मॉलिक्यूल के अंदर आते जाओ, ठीक है, तो आपको कहीं भी डिससिमेट्री नजर आ जाए, मतलब ग्रुप या एटम वगैरह जहां भी डिफरेंट नजर आ जाए तो वो डिससिमेट्रिक होगा। या हम एक और तरीके से देख सकते हैं कि मॉलिक्यूल का आईयूपीएसी आप चाहे लेफ्ट से लिखो या राइट से लिखो, टॉप से लिखो या बॉटम से लिखो, सेम आए तो भी मॉलिक्यूल सिमेट्रिकल होता है, अगर डिफरेंट आता है तो मॉलिक्यूल अनसिमेट्रिकल होता है। तो आप देख के ही समझ जाओगे कि मॉलिक्यूल सिमेट्रिकल है कि अनसिमेट्रिकल है। अगर मॉलिक्यूल अनसिमेट्रिकल है तो सिंपल सा फॉर्मूला लगता है क्या, total optical isomer OI, total optical isomer, total optical isomer होते हैं टू की power n, where n is the stereogenic area, stereogenic area. अब यहां पर ऑप्टिकल आइसोमर की बात कर रहे हैं तो यहां आपको कायरल कार्बन दिख जाएंगे, है ना। स्टीरियोजेनिक एरिया वैसे दो होते हैं, एक तो जहां पर जीआई एग्जिबिट होता है और एक जहां पर कायरल कार्बन होता है, ठीक है। तो अपन स्टीरियोजेनिक एरिया बता रहे हैं कहां पर, अगर ऑप्टिकल आइसोमर आप निकाल रहे हो तो आपको यहां पर कायरल कार्बन वगैरह दिखेंगे, या एलिन मॉलिक्यूल मिल सकते हैं, या आपको बाइफिनाइल टर्फिनाइल इस टाइप से मिल सकता है, है ना। तो स्टीरियोजेनिक एरिया क्या होता है, जहां पर जीआई और ओआई का एग्जीबिशन हो रहा हो वो हम लेते हैं स्टीरियोजेनिक एरिया, ठीक है। और यूजुअली आपको कायरल कार्बन दिखते हैं यहां पर। तो एन क्या है, स्टीरियोजेनिक एरिया है। तो टोटल ओआई कितने हो गए, पहला पॉइंट। दूसरा, जितने भी आइसोमर होते हैं सारे ऑप्टिकली एक्टिव होते हैं, तो ये ध्यान रखना, टोटल ऑप्टिकली एक्टिव पूरे के पूरे टू की पावर एन। तीसरा पॉइंट, अगर ऑप्टिकली एक्टिव सारे हैं तो मेसो कितने हैं इसमें, जीरो। और चौथा पॉइंट आपसे पूछेंगे रेसेमिक मिक्सचर, तो रेसेमिक मिक्सचर कैसे निकालते हो, ये होता है एक्टिव डिवाइडेड बाई टू, ए मतलब एक्टिव बोल दिया, एक्टिव बाई टू मतलब ऑप्टिकली एक्टिव बाई टू मतलब टू की power n by two means two की पावर एन माइनस वन। अब इसको अप्लाई कैसे करना है, बहुत सिंपल सा एक क्वेश्चन ले लेते हैं। Find optical active, optical active, RM, racemic mixture and meso in this compound. अब आप गौर से देख लो इस कंपाउंड को, कहीं से सिमेट्री नजर आ रही क्या? नहीं आ रही। क्यों? ऊपर CHO है, नीचे CH2OH है, तो आप आईयूपीएसी नेम सिर्फ एक ही डायरेक्शन से लिख सकते हो, है ना। या मॉलिक्यूल में देख लो आप, इधर देखो जरा, CHO और CH2OH different आ गए ना, तो मॉलिक्यूल डिससिमेट्रिक है। क्या ये कायरल कार्बन है? यस, ये तो हम जानते ही निकालना। तो N क्या हो गया, दो हो गया। स्टीरियोजेनिक एरिया क्या हो गया, दो हो गया। तो N अगर दो हो गया तो टोटल, टोटल Optical आइसोमर बता दो, टोटल ऑप्टिकल आइसोमर टू की पावर टू मतलब फोर, और सारे के सारे क्या होंगे, एक्टिव होंगे, तो टोटल ऑप्टिकली एक्टिव कितने, चार। मेजो बता दो, अगर सारे एक्टिव हैं तो मेजो थोड़ी होगा एक भी, जीरो। आरएम बता दो, आरएम क्या होता है, एक्टिव बाई टू मतलब फोर बाई टू मींस टू हो गया। आपको ये फॉर्मूला रटना नहीं है, ये नहीं रटना, बस ये याद करना है, क्योंकि अपन एक्टिव निकाल लेंगे ना तो टू से डिवाइड कर देंगे, आरएम आ जाएगा। भाई सीधी सी बात है ना, जितने ऑप्टिकली एक्टिव होते हैं उसका आधा कर दो तो उतने मिक्सचर होते हैं तुम्हारे, है ना। तो इस तरीके से अपन क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। समझ गए बात को, क्या करना है। मॉलिक्यूल देखो अनसिमेट्रिकल है तो ये फॉर्मूले लगाने हैं आपको। कैसे करना है इसमें मैंने अप्लाई करके बता दिया। C H O C H two S different थे, मॉलिक्यूल अनसिमेट्रिकल था, एन की वैल्यू टू आ गई थी, क्यों, ये दोनों कायरल कार्बन है। समझ गए। चलो इसको नोट करो, फिर सिमेट्रिकल वाला देख लेते हैं, बहुत आसान है। चलो बच्चों तो आगे बढ़ते हैं और केस टू पे चलते हैं। अगर मॉलिक्यूल तुम्हारा सिमेट्रिकल हुआ, सिमेट्रिकल मतलब ऊपर से नीचे से लेफ्ट से राइट से आप आईयूपीएसी नेम करो सेम आए, या शकल देख के समझ में आ जाएगा आपको कि ये आइडेंटिटी मतलब सिमेट्रिकल मॉलिक्यूल है ना। तो अगर मॉलिक्यूल सिमेट्रिकल है और एन इवन है, मतलब स्टीरियोजेनिक एरिया क्या है आपका, इवन नंबर आ रहा है, तो टोटल ओआई जो होते हैं, टोटल ऑप्टिकल आइसोमर, ये टू की power n minus one plus two की power p minus one, where p is equal to n by two होता है। ठीक, अब ये जो पहले लिखे हुए हैं टू की पावर एन माइनस वन, ये एक्टिव होते हैं, जो बाद में लिखे हैं वो मेजो होते हैं, और मेजो क्या होते हैं, ऑप्टिकली इनएक्टिव होते हैं, ध्यान रखना है ना, बताया था मैंने आपको ड्यू टू इंटरनल कंपनसेशन। और रेसम मिक्सचर क्या होता है, ऑप्टिकल एक्टिव बाई टू, तो ऑप्टिकल एक्टिव क्या है इतने डिवाइडेड बाई टू, मतलब टू की पावर एन माइनस टू। बहुत सिंपल सा है, बस फॉर्मूला बेस्ड है ना। जैसे ये क्वेश्चन देखना जरा, मैंने ऊपर सी एच ओ नीचे भी सी एच ओ कर दिया, देखो मिल गया आपको आइडेंटिकल सिमेट्रिकल मॉलिक्यूल मिल गया। अगर मॉलिक्यूल सिमेट्रिकल मिल गया तो हमारे पास जो स्टीरियोजेनिक एरिया है वो तो दो है, लेकिन फॉर्मूला बदल जाएगा। क्या, टोटल ऑप्टिकल आइसोमर क्या आएंगे, ये आएंगे टू की power n minus one plus two की पावर पी माइनस वन। अपन एन निकाल लिया दो, तो यहीं पर पी निकाल लो क्या, एन बाई टू, तो पी कितना आ गया आपका, वन आ गया, एन दो है तो यहां पुट कर देंगे तो टू की power two minus one plus two की पावर, बहुत ध्यान से रखना ये वन माइनस वन, और टू की पावर टू माइनस वन कितना हो गया टू, यहां टू हो गया आपका, और प्लस टू की पावर जीरो वन, मतलब टोटल हो गया टू प्लस वन मतलब थ्री। तो टोटल ऑप्टिकल आइसोमर तीन हो गए, ध्यान से सुनना, टोटल तीन हो गए, जिनमें से एक्टिव कितने हैं, एक्टिव कितने हैं जो पहले लिखा होता है, मतलब टू की पावर एन माइनस वन, दो, ये वाले दो, ठीक है, ये एक्टिव है, और वन क्या हो गया, मेजो हो गया, और एक्टिव बाई टू मतलब आर एम आ गया, टू बाई टू मतलब वन, सिंपल सा। तो आपको पूरे फॉर्मूले याद नहीं करने, बस ये याद करना है टोटल ऑप्टिकल आइसोमर कितने होते हैं भैया, टू की power n minus one plus two की पावर पी माइनस वन। जो पहले लिखे हैं वो ऑप्टिकली एक्टिव है बेटा, और जो बाद में लिखे हैं वो मेजो है।
और active by two is equal to R M आ जाएगा, तो ये अलग से रटने की जरूरत नहीं है। समझ गए बात को? चलो इसको नोट करो, फिर हम ये वाला केस लेते हैं कि मॉलिक्यूल सिमेट्रिकल हो और एन ऑड हो तो क्या करना है। बहुत सिंपल है, लिख लो इसे। चलो बच्चों, तो केस टू का सेकंड पार्ट पे चलते हैं, जिसमें मैंने क्या लिया, मॉलिक्यूल तो सिमेट्रिकल हो लेकिन एन क्या हो तुम्हारा, ऑड हो। ध्यान से देखना जरा, तो टोटल ऑप्टिकल आइसोमर होते हैं टू की power p, where p is n minus one. ऐसे ध्यान रखना, पी क्या है तुम्हारा, एन माइनस वन है अगर एन ऑड है तो। तो टू की power p total optical isomer हो गए। ऑप्टिकल एक्टिव होते हैं टू की पावर पी माइनस टू की पावर पी बाई टू। ये क्या हो गए तुम्हारे, टू की पावर पी माइनस टू की पावर पी बाई टू, ये क्या हो गए एक्टिव। अब एक बात ध्यान से सुनो, टू की पावर पी क्या थे टोटल, उसमें से मैं कितने माइनस करूं कि एक्टिव आ जाए मेसो, इसका मतलब टू की पावर पी बाई टू। भाई ऑप्टिकल एक्टिव प्लस मेसो ही तो टोटल होते हैं, समझ रहे हो ना। ऑप्टिकल आइसोमर टोटल क्या होते हैं, एक्टिव प्लस मेसो। अब टू की पावर पी तो ऑप्टिकल आइसोमर हो गए, एक्टिव होते हैं टू की पावर पी माइनस टू की पावर पी बाई टू, इसका मतलब टू की पावर पी बाई टू क्या हो जाएंगे, मेसो हो जाएंगे ना। भाई एक्टिव जो आपके थे वो ये थे, मेसो ये थे, इन दोनों को जोड़ दो, ये आना चाहिए, सीधा सा है। रेसमिक मिक्सचर क्या हो जाएंगे, एक्टिव बाई टू, मतलब टू की पावर पी माइनस टू की power p by two upon two कर देना, ठीक है। तो इसको अपन अलग से याद नहीं करते, यहां पर निकाल लेते हैं, उसमें टू से डिवाइड दे देते हैं, जैसे मैं आपको अप्लाई करके बता रहा हूं, ध्यान से देखना जरा। मॉलिक्यूल क्या है ये देखो जरा, मॉलिक्यूल क्या है, सिमेट्रिकल है ना। आप दोनों एंड से बढ़ते जाओ और दोनों तरफ से भी आईयूपीएसी नेम लिख सकते हो, दो तरीके, या तो आप दोनों एंड से अंदर की तरफ आते जाओ, सिमेट्री मिले, सारे एटम मॉलिक्यूल वगैरह सेम मिले, सही है, या आप इधर से आईयूपीएसी करो या इधर से सेम ही आ रहा है, ठीक है। अब देखो जरा, बीच वाला तो स्यूडो कायरल की कैटेगरी आ गई ना, पढ़ाया था मैंने स्यूडो कायरल, तो उसको भी हम इसमें इंक्लूड करते हैं फॉर्मूले में, ध्यान रखना है ना, स्यूडो कायरल भी आता है। तो एन क्या है यहां पर, तीन, भाई एक ये, एक ये और एक स्यूडो भी काउंट कर लेते हो, तो एन क्या है तीन। अगर एन तीन है तो पी क्या हो जाएगा, तीन माइनस एक मतलब दो। तो टोटल ऑप्टिकल आइसोमर क्या है आपके, टू की पावर पी मतलब चार। ऑप्टिकली एक्टिव कितने हैं, चार माइनस टू की पावर पी बाई टू मतलब दो। भाई टू की power two by two, two की पावर वन दो हो जाएगा, चार माइनस दो दो हो जाएगा, सिंपल मैथ्स है। मेसो कितने हो जाएंगे, अच्छा चार ऑप्टिकल आइसोमर हैं, दो एक्टिव हैं, तो मेसो कितने हो जाएंगे आपके, यही टू की पावर पी बाई टू, सीधा सीधा दो लिख देता हूं यार सीधा। Active plus meso is equal to total. R M कितने, एक्टिव दो हैं तो आर एम कितने, टू बाई टू मतलब वन। सिंपल, बहुत आसान, समझ रहे हो बात को, बहुत सिंपल है।
भाई अगर सिमेट्री है, एन ऑड है तो ये फॉर्मूले लगाने हैं, इवन वाले पीछे लिखे थे, और अगर अनसिमेट्रिकल है तो सबसे पहला वाला केस है। ये कहानी किसकी हो गई? ऑप्टिकल आइसोमर की। तो जब कभी भी आपसे क्वेश्चन में पूछें find total number of optical isomer या मेसो या ऑप्टिकल एक्टिव, तो इस तरीके से करना है। समझ गए बात को? इसको नोट करो, फिर मैं कुछ और क्वेश्चन आपको करवाता हूं, उसके बाद हम स्टीरियो आइसोमर पे भी चलेंगे। समझ गए? नोट कर लो। चलो बच्चों तो आगे बढ़ते हैं और कुछ क्वेश्चन कर लेते हैं, तो आपको समझ में आ जाएगी पूरी कहानी क्या चल रही है। टोटल ओआई निकालने, ऑप्टिकल एक्टिव, मेसो, आरएम वगैरह निकालने इन सब में। सबसे पहले देखो मॉलिक्यूल सिमेट्रिकल है क्या? नहीं है। क्यों? ऊपर सीएचओ नीचे CH2OH है, वैसे इसको ग्लूकोज बोलते हैं, ठीक है, ध्यान रखना हो तो। क्या नाम है इसका? ग्लूकोज। अब देखना जरा ध्यान से, मॉलिक्यूल सिमेट्रिकल नहीं है, अनसिमेट्रिकल है। एक कायरल, दो कायरल, तीन कायरल, चार कायरल, ये थोड़ी कायरल है ना, चार कायरल, तो एन क्या हो गया? एन क्या हो गया? एन हो गया आपका चार। क्या हो गया? चार। ध्यान से देखना जरा, सिमेट्री नहीं है, एन चार है, तो total optical isomer is equal to two की पावर एन, टू की पावर फोर मीन सिक्सटीन। और सिमेट्री नहीं होती है, अनसिमेट्रिकल होता है, तो सारे के सारे ऑप्टिकल एक्टिव होते हैं, मेसो एक भी नहीं होते हैं, और आरएम होते हैं एक्टिव बाई टू, सिक्सटीन बाई टू बचपन से एट होता है। समझ गए? बहुत आसान। अगला देखो, अगले वाले में देखेंगे आप सिमेट्री नजर आ रही है, साफ साफ दिख रही है सिमेट्री आपको, है ना, क्योंकि दो मिथाइल लगे हैं यहाँ पे, ये कायरल और ये कायरल। एन क्या आ गया? दो। अब ध्यान से देखना जरा, एन आपका आ गया टू, एन आ गया इवन, और सिमेट्री है तो टोटल ओआई बता दो जरा। पहले इसका पी निकाल लो, पी क्या होता है यहां पर? एन बाई टू, मतलब टू बाई टू मतलब वन। तो बताओ जरा total, total OI, total OI होंगे टू की power n minus one plus two की power p minus one, two की power n minus one plus two की पावर पी माइनस वन, तो टू की power two minus one plus two की पावर वन माइनस वन, तो ये हो गया आपका दो प्लस टू की पावर जीरो मतलब वन, टोटल तीन। अब देखो जरा टोटल ओआई तीन हो गए, ऑप्टिकल एक्टिव कितने? दो, जो पहले वाले होते हैं ना, मेसो कितने? बाद वाला एक, और आरएम कितने? एक्टिव बाई टू मतलब वन। तो ऑप्टिकल आइसोमर इसमें कितने हैं टोटल? तीन है, दो एक्टिव हैं, एक मेसो है और एक आरएम है। मतलब अगर हम इसके स्ट्रक्चर बनाएंगे तो प्लेन ऑफ सिमेट्री वाला बनाना पड़ेगा। कौन सा वाला? अगर मैं इसको डार्क कर दूं और इसको डार्क कर दूं तो वो मेसो हो जाएगा, ठीक है, या इसको डैश कर दूं, इसको डैश कर दूं तो वो मेसो, मतलब डार्क डार्क और डैश डैश वाला मेसो में काउंट करेंगे उसको, है ना, वो बनाना ना पड़े इसलिए आप ऐसे करते हो, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं।
एक ये कायरल, एक ये कायरल, सिमेट्री है क्या? नहीं है। क्यों? OH और मिथाइल है। बताओ जरा एन क्या है? एन है टू, टोटल ऑप्टिकल आइसोमर टू की पावर टू मतलब फोर, ऑप्टिकल एक्टिव कितने? सारे। ऑप्टिकल आइसोमर ऑप्टिकल एक्टिव सारे ही होते हैं, क्यों? सिमेट्री नहीं है। अगर ऑप्टिकल एक्टिव चार हैं तो आरएम कितने? चार बाई दो, दो। और मेसो कितने? एक भी नहीं, क्यों? अनसिमेट्रिकल है, जीरो। ध्यान से देखना अगला, क्या ये एक स्टीरियोजेनिक एरिया है? याद करो जरा, मैंने बताया था even number of double bond होंगे क्यूमुलेटिव, तो ओआई एग्जिबिट कर सकता है अगर टर्मिनल पर ग्रुप डिफरेंट है। चेक कर लेते हैं, इस कार्बन पे मिथाइल एच डिफरेंट, ओके, इस कार्बन पे एच और ये डिफरेंट, ओके। इसका मतलब क्या हो गया? ये एक एरिया हो गया स्टीरियोजेनिक एरिया, और एक ये कायरल कार्बन तो चमकता हुआ दिख ही रहा है आपको। तो यहां पर हम एन की वैल्यू कितना काउंट करेंगे? दो। और कहीं से कोई सिमेट्री आ रही क्या? अब ये मत बोलना सर मिथाइल मिथाइल सेम आ गया, ऐसा नहीं, आपको टर्मिनल से चलते जाना जब तक सेम ना मिल जाए सारी चीजें सेंटर तक जाते जाते, है ना। तो इसमें सिमेट्री है ही नहीं, क्यों? इधर क्यूमुलिन बना दिया, उधर ओएच लगा दिया, सिमेट्री कहां से है? पागल हो गया। इसका वाला एन टू हो गए, सिमेट्री नहीं है तो टोटल ओ आई टू की पावर टू मतलब चार, ऑप्टिकली एक्टिव सारे, आरएम कितने? ऑप्टिकल एक्टिव बाई टू, और मेसो कितने? जीरो। इस तरीके से अप्लाई करना है आपको फॉर्मूले। तो हमने क्या क्या सीख लिया? पहले हमने ज्योमेट्रिकल आइसोमर निकालना सीख लिए थे, आज हमने ऑप्टिकल सीख लिए। अब अगर मिक्स क्वेश्चन आ जाए, स्टीरियो आइसोमर आपसे पूछ लें, स्टीरियो पूछ लें मतलब ज्योमेट्रिकल प्लस ऑप्टिकल दोनों ही एक साथ आपको क्वेश्चन में दे दें, तो कैसे आपको अप्रोच करना है वो मैं आपको सिखाऊंगा। लेकिन अगर क्वेश्चन में ऐसा भी लिख दिया find total number of stereo isomer, इसी क्वेश्चन में लिख दिया मान लो find total number of stereo isomer, अब आपको ये तो पता है ना कि ये और ये कायरल कार्बन के तौर पे यूज हो जाएंगे, इसका मतलब ऑप्टिकल आइसोमर ही निकाल लेना, वही स्टीरियो हो जाएंगे इसके। समझ रहे हो बात को? अगर आपको डबल बॉन्ड के साथ कायरल कार्बन वगैरह दे दें तो फिर उसमें कैसे सोचना है उसके बारे में मैं बताने वाला हूं। टोटल स्टीरियो आइसोमर उसमें आपसे पूछते हैं यूजुअली, है ना। लेकिन इनमें भी अगर टोटल स्टीरियो पूछें तो भाई ऑप्टिकल भी तो स्टीरियो का ही पार्ट है ना, तो स्टीरियो आइसोमर भी इसमें आप निकाल सकते हो। मैंने क्या करा देखो, अगर आपको ज्योमेट्रिकल आइसोमर पूछा है क्वेश्चन में तो जीआई हमने सीख ही लिया है, अगर आपको ऑप्टिकल पूछा है तो ओआई अपन ने सीख लिया है। अगर आपको स्टीरियो पूछा है तो चाहे वो ज्योमेट्रिकल में स्टीरियो पूछ लें या ऑप्टिकल में पूछ लें, वैसे ही निकालना जैसा अभी तक निकाला। लेकिन मैं किस पर एम्फेसाइज कर रहा हूं, ज्योमेट्रिकल प्लस ऑप्टिकल एक साथ आ जाए, मतलब कायरल कार्बन के साथ वो डबल बॉन्ड दे दें तो कैसे करोगे फिर, है ना। इस टाइप का क्वेश्चन आ चुका है जेई में, है ना। तो चलो उसको सिखाएंगे, पहले इसको नोट करो।
चलो बच्चों तो आगे बढ़ते हैं और अब आपसे पूछेंगे टोटल स्टीरियो आइसोमर। अब ध्यान से सुनना जरा, अगर तुम्हारे स्टीरियो आइसोमर का क्वेश्चन दिया गया और आपने क्वेश्चन देखा उसमें आपको सिर्फ कायरल कार्बन चमकते हुए दिख रहे हैं, तो इसके पहले जो हमने ऑप्टिकल का केस पढ़ा था वो कर लेना। अगर आपको क्वेश्चन में लिखा स्टीरियो आइसोमर बताओ और डबल बॉन्ड वगैरह दे दिए, मतलब ज्योमेट्रिकल आइसोमर से रिलेटेड पूछ लिया, तो हम पहले सीख चुके हैं जीआई में। लेकिन अगर आपको कायरल कार्बन के साथ डबल बॉन्ड भी मिक्स कर दें तो स्टीरियो पूछे तो कैसे करना है। देखो जैसे अगर मैं आपसे पूछूं क्या ये स्टीरियोजेनिक एरिया है, एरिया कहां था, यहां जीआई एग्जिबिट हो रहा है, बिल्कुल हो रहा है। कैसे होता है, डबल बॉन्ड के अराउंड देखो जरा, इस कार्बन पे मिथाइल एच डिफरेंट है और इस कार्बन पे एच और ये पूरा ग्रुप डिफरेंट है, इसका मतलब ये एक एरिया हो गया और ये कायरल कार्बन चमकता हुआ दिख रहा है, तो एक ये हो गया। तो एन की वैल्यू क्या हो गई, टू। क्या इसमें कोई सिमेट्री है? कोई सिमेट्री नहीं है। देखो जरा इधर डबल लगा, इधर ओएच लगा है, सिमेट्री नहीं है, तो total stereo, total stereo isomers, ध्यान से सुनना, total stereo isomers is equal to two की पावर एन, अगर सिमेट्री नहीं है तो। और इस क्वेश्चन में टू की पावर एन कितना हो जाएगा, टू की पावर टू मतलब फोर। ऐसे करना है। अगर सिमेट्री नहीं है तो डायरेक्ट फॉर्मूला लगाओ टू की power n, where n is the stereogenic area. और एरिया में आप क्या लोगे, जो डबल बॉन्ड जीआई एग्जिबिट कर रहे हैं वो लेना है और कायरल कार्बन लेना है, समझ गए। लेकिन अगर उन्होंने कुछ ऐसा या ऐसा क्वेश्चन दे दिया जिसमें सिमेट्री दिख रही है, देखो आप साफ साफ, इधर से चलो इधर से चलो, आइडेंटिकल ग्रुप मिलते जा रहे हैं आपको सेंटर तक पहुंचते पहुंचते, इधर से चलो इधर से चलो, आइडेंटिकल मिलते जा रहे हैं सेंटर तक पहुंचते पहुंचते, मतलब सिमेट्री है। तो अब यहां हम फॉर्मूला यूज नहीं करेंगे, ठीक है। तो पहले हम इस बात को यहां लिखेंगे और फिर मैं आपको बताऊंगा कि इस टाइप के क्वेश्चन कैसे करने हैं। ये बहुत ही अद्भुत क्वेश्चन होते हैं, बहुत बढ़िया क्वेश्चन होते हैं। स्टीरियो आइसोमर के सबसे बढ़िया क्वेश्चन यही होते हैं जिसमें आपको जीआई प्लस ओआई मिक्स करके सिमेट्री दे दें, ठीक है। तो लिखें जरा एम आई स्टार वाला पॉइंट अपनी इंग्लिश वाली हिंदी में लिखिए, फटाफट से लिखें। अगर क्वेश्चन में total number of stereo isomer पूछें, अगर क्वेश्चन में total number of stereo isomer पूछे जाएं, अगर क्वेश्चन में total number of stereo isomer पूछे जाएं, ब्रैकेट में लिख लो जीआई प्लस ओआई, ब्रैकेट में जीआई प्लस ओआई, मतलब डबल बॉन्ड के साथ कायरल कार्बन दिखे आपको, है ना। ब्रैकेट में लिखें जीआई प्लस ओआई, अब ब्रैकेट बंद कर दो, जीआई प्लस ओआई ब्रैकेट में था, है ना। तो हम फॉर्मूले का यूज नहीं करेंगे, बिल्कुल सिंपल सी बात है ना। तो हम फॉर्मूले का यूज नहीं करेंगे।
मतलब हमें फॉर्मूला यूज करना ही नहीं है। कब? जब सिमेट्री हो, अगर मॉलिक्यूल सिमेट्रिकल हो और टोटल स्टीरियो आइसोमर पूछे जाएं जीआई प्लस ओआई वाले, मतलब डबल बॉन्ड भी साथ में हो और कायरल कार्बन भी साथ में हो, तो हम फॉर्मूला यूज नहीं करेंगे। तो क्या करेंगे सर? तो सर को देखो, यहां देखो, ध्यान से देखना जरा, इसको फिर हम बना के देखते हैं कैसे, ध्यान से देखना। अगर मैं आपसे बोलूं क्या ये डबल बॉन्ड Z हो जाए, ध्यान से सुनना, ये Z हो जाए और ये Z हो जाए, सिस ट्रांस Z वाला, या आप सिस ट्रांस भी ले सकते हो, ये सिस हो जाए, ये सिस हो जाए, ये Z हो जाए, Z, Z से ले लेता हूं ना, तो बीच वाला कार्बन कायरल नहीं होगा। अब आ गई यहां पर बहुत भयंकर बात, अब आपका दिमाग चलना चाहिए यहां। अगर ये Z है, ये Z है, तो भैया ये कायरल कैसे हो जाएगा? नहीं होगा ना, मतलब बीच वाला है ए कायरल। क्या है? ए कायरल। जो कायरल नहीं होता तो ए कायरल, ठीक है। तो एक आइसोमर ये हो गया। भाई ऐसा नहीं है कि एक कायरल आ गया तो हम उसको काउंट नहीं करेंगे, एक स्ट्रक्चर तो काउंट करोगे ना उसका। तो Z Z ए कायरल एक ही हो गया। अब ध्यान से सुनना जरा, E और E, ध्यान से देखना, दोनों E हो जाएं तो भी बीच वाला भैया ए कायरल होगा, सही बात। तो दो स्ट्रक्चर होगा अभी तक, ध्यान से देखते जाना। अगर ये Z हो जाए और ये E हो जाए तो अब तुम बता सकते हो कि बीच वाला या तो R होगा या S होगा, वो डिपेंड करता है H और OH पे। भाई ये तो मैंने फिक्स कर दिया Z और E, H ऊपर OH नीचे एक ही हो जाएगा और एक OH ऊपर H नीचे एक ही हो जाएगा, मतलब कोई एक R कोई एक S आएगा। तो Z E के साथ क्या हो जाए, एक R हो जाए और एक S हो जाए। आप ध्यान से देखना जरा, अगर मैं आपसे बोलूं E और Z, E और Z इसके साथ क्या हो जाए, सेम कलर से बना लेते हैं तो अच्छा लगेगा, E और Z एक ये हो जाए और E और Z इसके साथ बीच वाला क्या हो जाए, R और S हो जाए। तो टोटल आपको छह नजर आ रहे हैं, ध्यान से सुनना, बहुत ध्यान से। Z Z A chiral, E E A chiral, दो हो गए। Z E एक R एक S, चार हो गए। E Z एक R एक S, छह हो गए। लेकिन, लेकिन अगर मॉलिक्यूल सिमेट्रिकल है, ध्यान सुनना, अगर मॉलिक्यूल भैया सिमेट्रिकल है तो चाहे तुम Z R E पढ़ो या E R Z पढ़ो, बात तो बराबर है भाई। इसमें तुम यहां से पढ़ना चालू कर दो और इसमें तुम यहां से पढ़ना चालू कर दो, तो ये दोनों क्या आ रहे हैं, सेम। बहुत ध्यान से, अगर मॉलिक्यूल सिमेट्रिकल है तो चाहे तुम इधर से आगे बढ़ो या इधर से बढ़ो, बात तो बराबर है, सही बात है ना। बहुत अच्छी चीज चल रही है, ध्यान से देखते जाना, ध्यान से। जेड आर ई और जेड आर ई कैसे भी पढ़ लो सेम ही आएगा, क्यों, मॉलिक्यूल तो सिमेट्रिकल है ना। उसी तरीके से जेड एस ई और जेड एस ई दोनों साइड से पढ़ सकते हो, मतलब ये सेम ही है। इसका मतलब टोटल कितने आएँगे, एक ये लोगे, दूसरा ये लोगे, तीसरा ये लोगे और चौथा ये लोगे। ये ये आइडेंटिकल है और ये और ये आइडेंटिकल है, मतलब टोटल स्टीरियो आइसोमर, इसका फाइनल आंसर लिख रहा हूं, टोटल स्टीरियो आइसोमर्स कितने हो गए, चार हो गए। ऐसा पूछेंगे आपसे। तो जब कभी भी क्वेश्चन में स्टीरियो आइसोमर पूछें और सिमेट्री हो, जी आई वाई दोनों पूछ रहे हैं और सिमेट्री हो, तो फॉर्मूला यूज नहीं करना। अगर वो ऐसा कर देते कि सारे ही कायरल कार्बन कर दिए तो Optical Isomer निकाल लेते, वही स्टीरियो हो जाते, और सारे ही डबल बॉन्ड कर देते तो हम जीआई निकाल लेते, वही स्टीरियो हो जाते। बात समझना जरा ध्यान को, ध्यान से बिल्कुल बात को। क्या अगर सिर्फ डबल डबल बॉन्ड है, सिमेट्री है तो जीआई निकाल लो, अगर सिर्फ कायरल कायरल कार्बन है तो ओआई निकाल लो, डबल के साथ कायरल आया सिमेट्री है तो फॉर्मूला यूज नहीं करना। अनसिमेट्रिकल में फॉर्मूला बिल्कुल बिंदास लगाओ, टू की पावर एन, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन सिमेट्रिकल में फॉर्मूला मत लगा देना, गलत हो जाएगा। अगला सवाल इसी जैसा ही है, आप एक बार जरा देखो और ट्राई करो, जरा इसको ट्राई करो फटाफट से। कितने आने चाहिए, ये जेई एडवांस का क्वेश्चन है, आ चुका है। कितने आने चाहिए, बहुत आसान है, बिल्कुल सिंपल से तरीके से चलेंगे, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं, ध्यान से देखना जरा, बहुत ध्यान से। अगर, अगर ये हो जाए Z, बीच वाला डबल बॉन्ड हो जाए Z, ठीक है, E, इधर R, इधर R, इधर R, इधर R, मतलब ये और ये कायरल हैं और ये बीच वाला जीआई एग्जिबिट कर रहा है, ठीक है। ध्यान से देखना जरा, आर आर के साथ बीच में Z ले लो, आर आर के साथ बीच में ई ले लो, ये आइडेंटिकल नहीं है, ठीक है, ध्यान से, आप ध्यान से देखना जरा। Z E, R S और आर एस, बहुत ध्यान से, सिमिलर, आर आर ले लिए दोनों, आर आर बीच में जेड, आर आर बीच में ई, ठीक है, आइडेंटिकल नहीं होंगे। आर एस बीच में जेड और आर एस बीच में ई, चार हो गए। आप ध्यान से देखना जरा, जेड ई के साथ क्या ले रहा हूं, एस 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 एस, दो ये हो गए, बिल्कुल सही जा रहे हैं, बिल्कुल सही, अभी कोई भी आइडेंटिकल नहीं है, बिल्कुल सही जा रहे हैं। अब देखना जरा, जेड ई S R S R. अब देखो और बहुत गौर से देखो, आठ दिख रहे हैं आपको, आठ क्यों? एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, क्या मैथ्स है वाह। अगर आपको ये एट दिख रहे हैं तो इनमें से कौन से आइडेंटिकल हैं? बताया था मैंने, अगर मॉलिक्यूल सिमेट्रिकल है तो चाहे इधर से चलो या उधर से चलो, कहीं से भी चलो, सेम आ जाएगा। देखना, अगर मैं इसको सोचूं आर जेड आर, जेड के साथ आर आर है, जेड के साथ आर एस है, जेड के साथ एस आर है, जेड के साथ एस एस है, नहीं हो रहा। ऐसे सोचना है। मैं आपको डायरेक्ट बताता हूं क्योंकि मुझे तो पहले से पता है। आपको किस पे सोचना है, इस पे आर जेड एस, ध्यान से देखना, आर जेड एस ऐसे चलूं, आर जेड एस ऐसे चलूं, बात तो बराबर है, क्यों? सिमेट्रिकल है। इसका मतलब ये दोनों सेम सेम, ठीक। और देखना आर ई एस इधर से चलो, आर ई एस इधर से चलो, सेम सेम, मतलब काम खत्म। देखो जरा, वन टू थ्री फोर, क्योंकि ये सेम है, ये सेम है, फाइव और सिक्स। तो total stereo isomers, total stereo isomers कितने हैं? सिक्स। बहुत अच्छा क्वेश्चन था ये, समझ गए? तो क्या करना है एक बार फिर से ब्रीफ में बता देता हूं आपको। कभी भी आपको टोटल जीआई, ओआई, स्टीरियो वगैरह पूछे तो क्या करना है। अगर मॉलिक्यूल में सिर्फ डबल बॉन्ड है तो जीआई में चले जाना, स्टीरियो पूछे तब भी, क्योंकि जीआई भी तो पार्ट है स्टीरियो का। अगर मॉलिक्यूल में सिर्फ कायरल कार्बन है तो ओआई वाले फॉर्मूले में चले जाना। अगर जीआई प्लस ओआई आया, अनसिमेट्रिकल आया, तो हम ये फॉर्मूला लगाएंगे, और जीआई प्लस ओआई के साथ सिमेट्री आ गई तो हमें काउंट करके देखना पड़ेगा। ठीक है, समझ गए बात को? क्लियर सारी चीजें बहुत बढ़िया तरीके से समझा दिया, मुझे ऐसा लगता है, है ना। तो इसको कभी इसके क्वेश्चन गलत मत करना आज के बाद, ठीक। और एन का ध्यान रखना, कई जगह गलत पढ़ाते हैं लोग। एन होता है स्टीरियोजेनिक एरिया, ना कि स्टीरियो सेंटर, ध्यान रखना, कई लोग स्टीरियो सेंटर भी लिखा देते हैं। एन होता है स्टीरियोजेनिक एरिया, मतलब जहां पर जीआई या ओआई एग्जीबिशन हो रहा हो, क्लियर है ना, एन स्टीरियोजेनिक एरिया, ठीक है, नोट करो। चलो बच्चों, तो अब आप आगे बढ़ते हैं अपन। एक्चुअली इसमें क्या होता है, न्यूमेरिकल क्वेश्चन भी होते हैं जो Optical Isomerism से रिलेटेड है। Optical Rotation से छोटा सा टॉपिक एक बार समझ लो क्या है। Optical Rotation क्या होता है, किस बात पर डिपेंड करता है। जैसे अपन पोलरीमीटर एक्सपेरिमेंट याद करो जो मैंने आपको बताया था, उसमें क्या होता है कि जो लाइट, जो सॉल्यूशन लाइट को क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज घुमाता है ऑर्गेनिक सॉल्यूशन, वो क्या होता है, डेक्स्ट्रो या लेवो रोटेटरी, और जो नहीं घुमाता वो क्या होता है, ऑप्टिकली इनएक्टिव कंपाउंड। ऐसी करते थे अपन।
तो जो हमें रोटेशन दिखता है उसको हम बोलते हैं ऑब्जर्व्ड रोटेशन। और जो रोटेशन है वो किस बात पे डिपेंड करता है? कंपाउंड के नेचर पे डिपेंड करता है, किस टाइप का कंपाउंड है। जो लाइट आप डाल रहे हो उसकी वेवलेंथ पे डिपेंड करता है, लैम्डा पे। सॉल्वेंट जो यूज कर रहे हो जिसमें ऑर्गेनिक कंपाउंड को डाला गया उस पर डिपेंड करता है, टेम्परेचर पे डिपेंड करता है, कॉन्सेंट्रेशन ऑफ सॉल्यूशन, लेकिन कॉन्सेंट्रेशन किसमें लेना है, ग्राम पर एमएल में लेना है, ये ध्यान रखना, इस पर डिपेंड करता है और लेंथ पे डिपेंड करता है, और लेंथ किसमें, डेसीमीटर में, जिसमें से फिफ्थ वाला और सिक्स्थ वाला हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। मतलब अगर मैं ऐसा लिखूं कि जो ऑब्जर्व रोटेशन है थीटा, वो किस पे डिपेंड कर रहा है, कॉन्सेंट्रेशन किसमें, ग्राम पर एमएल, और वो किस पे डिपेंड करता है, लेंथ में, तो उसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। लेंथ किसकी, ट्यूब की, पोलरीमीटर ट्यूब की लेंथ है ना, तो वो डीएम में रखनी है। मतलब जो रोटेशन होता है ऑब्जर्व रोटेशन, वो सी इंटू एल के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। और थीटा क्या होता है, ऑब्जर्व्ड रोटेशन, जो आपको दिखता है, ठीक है, ऑब्जर्व्ड रोटेशन, ठीक है, ये एक्सपेरिमेंट से आपको पता चलता है। अब यहां पर एक बात आती है स्पेसिफिक रोटेशन की, उस, और उस पर बेस्ड न्यूमेरिकल आपको मिलते हैं, ठीक है। तो स्पेसिफिक रोटेशन क्या होता है, स्पेसिफिक रोटेशन इसको हम बोलते हैं अल्फा, ठीक है, अल्फा, और इसको ऐसे लिखते हैं अल्फा टेम्परेचर टी और वेवलेंथ लैम्डा पर ऑब्जर्व किया गया है रोटेशन, और उससे हम स्पेसिफिक रोटेशन निकालेंगे, है ना। तो क्या होता है ये, इसके डेफिनेशन ये है कि the rotation, the rotation observed by, the rotation observed by 1 gram per ml organic solution, organic solution when, when length of tube is 1 decimeter, मतलब 1 ग्राम पर एमएल सॉल्यूशन के द्वारा जो रोटेशन ऑब्जर्व हो रहा है और लेंथ क्या होनी चाहिए ट्यूब की 1 डेसीमीटर, तो वो होता है आपका स्पेसिफिक रोटेशन। तो मैं इसको ऐसा लिख सकता हूं, अल्फा एट टेम्परेचर टी और wavelength lambda is equal to theta observed divided by C into L. बस ये आपको सिंपल फॉर्मूला ध्यान रखना है। जैसे क्वेश्चन देख लो आप यहां पर, 6 ग्राम 2 ब्यूटेनॉल है, is dissolved in 250 ml solution, the observed rotation is plus 30. When length of decimeter tube is 300 mm, find specific rotation alpha. तो अल्फा कैसे निकलेगा, थीटा बाई सीएल से। थीटा कितना है 30, सी कितना है ग्राम पर एमएल में 6 डिवाइडेड बाय 250 एमएल, और लेंथ कन्वर्ट कर लो, ये एमएम दिया है तो 300 एमएम मतलब 3 डीएम लिख दूं मैं, है ना, 300 एमएम मतलब 3 डीएम, तो ये हो गया आपका 3, तो ये कितना हो जाएगा आपका 25, ऊपर पहुंचा दो, प-, अ, 250 इंटू 3, 75, सही है ना, हाँ 7500 डिवाइडेड बाय 18, ये आ जाएगा आपका आंसर, 25 इंटू तीन सेवेंटी है ना, और 6 इंटू 3 18 कर दिया, तो 7500 डिवाइडेड बाय 18, ये आ जाएगा आपका स्पेसिफिक रोटेशन। समझ गए बात को? तो बहुत आसान होता है, बस ये आपको फॉर्मूला ध्यान रखना है, ठीक है, इसको नोट कर लो, फिर आगे बढ़ते हैं।
चलो बच्चों, तो अब आगे बढ़ते हैं। अगला टॉपिक है हमारा एनेंशियोमेरिक एक्सेस या ऑप्टिकल प्यूरिटी इसको बोलते हैं। इसका मतलब क्या है पहले ये समझ लो। जैसे मान लो मेरे पास एक कंपाउंड है, ठीक है, और उसके दो फॉर्म है, एक डी है और एक एल है। अगर मेरे पास मान लो पूरा का पूरा डी फॉर्म है, एल फॉर्म नहीं है, ठीक है, इसका मतलब कोई भी मिक्सचर यहाँ पर बनने वाला नहीं है, कोई भी रेसमिक मिक्सचर बनने वाला नहीं है। तो जितना भी कोई एक पर्टिकुलर डी या एल में से कोई एक पर्टिकुलर कितना परसेंट ज्यादा है उसी को हम एक्सेस बोलते हैं एक तरीके से, अगर समझाने के लिए बोला जाए तो। बाकी आप एग्जांपल से समझ लो। मान लो मेरी लाइट चली गई है, ठीक है, डी वाला मैंने ले लिया हंड्रेड परसेंट, ठीक है, डी वाला कितना लिया हंड्रेड परसेंट, एल मेरे पास है ही नहीं, डी कितना है हंड्रेड, एल बिल्कुल भी नहीं है, सिर्फ और सिर्फ एक प्योर कंपाउंड पड़ा हुआ है, इसका मतलब एल है ही नहीं, तो सारा का सारा क्या होगा, डी होगा। तो किसी एक पर्टिकुलर डी या एल का कितना परसेंट है उसको हम प्यूरिटी बोलते हैं। तो सीधा सीधा हम ये लिख देंगे कि एनेंशियोमेरिक एक्सेस क्या होगा, हंड्रेड परसेंट होगा, सीधा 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 हंड्रेड परसेंट। कैसे, आप इस फॉर्मूले से भी निकाल सकते हो। क्या, डी माइनस एल मतलब कितना एक्सेस में इससे निकल आएगा और टोटल कितना है वो इससे निकल आएगा, डी प्लस एल, भाई दोनों को सम करोगे तो टोटल आर एम पता चल जाएगा, ठीक है। तो D minus L upon D plus L into hundred. इसका मतलब क्या है, एनेंशियोमेरिक एक्सेस निकालने के लिए मैं सिंपल सा ये कर दूं, क्या, सीधा सीधा डी माइनस एल कर दूं, क्यों, सभी में डी प्लस एल तो सौ आएगा ना, डी प्लस एल सबका सौ आएगा, तो सीधा सीधा डी माइनस एल कर दो। अगर ये इधर सौ है, ये सौ कट जाएगा, हंड्रेड हंड्रेड कट जाएगा ना, तो सीधा डी माइनस एल आंसर है। तो ये हंड्रेड हो गया, एट्टी माइनस ट्वेंटी कितना, एट्टी माइनस ट्वेंटी सिक्सटी परसेंट, और ये भी लिख लेना कौन सा वाला है, डी है ये, है ना, डी है, जिसका परसेंटेज ज्यादा होगा वही ज्यादा रहेगा, ठीक है। तो सेवेंटी फाइव माइनस ट्वेंटी फाइव कितना, फिफ्टी परसेंट, क्या डी, फिफ्टी और फिफ्टी जीरो परसेंट, ठीक है। ट्वेंटी फाइव और सेवेंटी फाइव, अब बड़े में से छोटा माइनस कर दो भाई, डी माइनस एल लिखोगे ना, मैं लिख रहा हूं बड़े में से छोटा माइनस, एल माइनस डी लिख रहा हूं, बस मैं वहां पे लिख दूंगा, माइनस की वजह मैं एल लिख दूंगा। Seventy minus, seventy five minus twenty five fifty percent, लेकिन ये एल है, ठीक है। एट्टी माइनस ट्वेंटी सिक्सटी परसेंट क्या है, एल है। हंड्रेड माइनस जीरो हंड्रेड परसेंट क्या है, एल है, ठीक है। अब बात को ध्यान से समझना, मतलब मेरे पास जैसे एक डी है और एक एल है, एक पर्टिकुलर कंपाउंड का डी एल एग्जिस्ट कर रहा है, तो एल कितना है डी कितना है वो आपस में मिलके आर एम बना लेंगे, और बाकी जो बचा हुआ होगा वो एक्सेस में होगा। जैसे ध्यान से देखना जरा, यहां तो एल जीरो है तो आर एम बनाने का सवाल ही नहीं उठता, इसका मतलब मैं क्या लिखूंगा, आर एम को आ, आप फॉर्मूले के फॉर्म में भी लिख सकते हो, यहां लिखा है हंड्रेड माइनस ई, ठीक है। तो पहले मैं लिख देता हूं ये हंड्रेड माइनस ई ई कितना हो जाएगा, पहले वाले में बताओ, हंड्रेड माइनस हंड्रेड कितना हो गया, जीरो। यहां बता दो हंड्रेड माइनस ई ई मतलब सिक्सटी कितना हो गया, फोर्टी परसेंट। इधर बताओ हंड्रेड माइनस फिफ्टी कितना हो गया, फिफ्टी परसेंट। इधर बताओ हंड्रेड माइनस जीरो क्या हो गया, हंड्रेड परसेंट। इधर हंड्रेड माइनस फिफ्टी Fifty percent, hundred minus sixty, forty percent, hundred minus hundred, zero percent. ठीक है, अब ध्यान से सुनना जरा, यहाँ ये ऐसा क्यों आया, बहुत ध्यान से समझने वाली बात है। मेरे पास पहले वाले में तो कोई टेंशन नहीं ना, एल तो है ही नहीं तो पूरा का पूरा डी रहेगा और कोई आरएम नहीं बनेगा, क्यों? डी प्लस एल का तो कोई आरएम बनने वाला नहीं क्योंकि एल तो जीरो है। सेकंड वाले समझना, अगर एल बीस परसेंट है तो यहाँ से डी का भी बीस परसेंट उठाएगा और बीस प्लस बीस कितना हो गया, चालीस, तो चालीस परसेंट का तो मिक्सचर बन गया। अब इसका बीस चला गया तो अस्सी में से बीस माइनस कर दिया तो कितना आ गया, सिक्सटी, मतलब ये सिक्सटी बच गया जो एक्स्ट्रा था, यही तो प्योर था, मतलब यही तो अपना एक आइसोमर था डी। तो प्योरिटी का मतलब या एनेंशियोमरिक एक्सिस का मतलब क्या है कि एनेंशियोमर बना लो, वो अलग कर लो, उसके बाद जो बचा वो एक्सिस है, सीधा सा है, वही प्योर है। तो अस्सी में से बीस माइनस कर दिया, अब जैसे ये समझना, इसका पच्चीस है तो वो यहाँ से भी पच्चीस उठाएगा तो पचास परसेंट का मिक्सचर बना लेगा और बाकी इसका पच्चीस चला गया तो पचास परसेंट ये बच जाएगा। बहुत आसान है। अगला समझना, अगर पचास परसेंट एल है और पचास परसेंट डी है तो दोनों के दोनों चले जाएँगे तो क्या होगा, कोई भी एक्सेस में नहीं बचेगा, क्यों ये भी चला गया पचास और ये भी पचास चला गया, तो कोई एक्सेस में नहीं बचेगा, मतलब पूरे का पूरा हंड्रेड परसेंट का मिक्सचर बन जाएगा, फिफ्टी प्लस फिफ्टी, ऐसे चलना है, समझ गए। सिमिलरली अपन यहाँ भी ऐसे कर रहे हैं, इसका पच्चीस था, पच्चीस प्लस पच्चीस कितना हो गया पचास, और पिचहत्तर में से पच्चीस माइनस कर दिया तो फिफ्टी बचा। यहाँ ट्वेंटी था, इसका ट्वेंटी उठा लो तो फोर्टी का बनेगा आर एम और एट्टी माइनस ट्वेंटी सिक्सटी का एक्सेस आ जाएगा। अब ये एक्सेस कौन सा वाला आएगा, ये वैल्यू बड़ी है तो यहाँ एल लिखा, ये वैल्यू यहाँ बड़ी थी तो डी लिखा, ठीक है। अगर मैं ऐसा बोलता हूँ कि हंड्रेड परसेंट अगर कोई प्योर है और उसका रोटेशन है प्लस एक्स डिग्री, कितना, प्लस एक्स डिग्री, तो बाकियों का कैसे निकालोगे, उतना परसेंट से मल्टीप्लाई कर दो। इसका क्या आएगा, सिक्सटी परसेंट है ना, तो प्लस में पॉइंट सिक्स एक्स डिग्री। अगले वाले का क्या है, फिफ्टी परसेंट, तो plus point five x degree. अगला बताओ, अगले वाले का क्या है, अगले वाले का जीरो परसेंट है तो मतलब जीरो डिग्री। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब क्या है, कोई रोटेशन आपको नहीं दिखेगा, दिखना भी नहीं चाहिए, क्यों, आरएम बन गया ना, और आरएम तो ऑप्टिकली इनएक्टिव होता है ना, दोनों के रोटेशन कैंसिल हो जाएँगे। अगला क्या है, फिफ्टी परसेंट एल है, तो ध्यान से देखना minus point five x degree, L आ गया ना, डी का प्लस होगा तो एल का माइनस मान लिया। सिक्सटी परसेंट है तो minus point six x degree, hundred percent है तो माइनस एक्स डिग्री, इस तरीके से। अब कभी-कभी क्वेश्चन में आपको ऐसे अल्फा वगैरह दे दें सैंपल का, मतलब जो मिक्सचर है सैंपल वो उसका दे दें आपको और किसी एक प्योर का दे दें आपको, तो आप उसको डिवाइड करके हंड्रेड से मल्टीप्लाई करके भी निकाल सकते हो। अभी हमने कौन कौन से फॉर्मूले का इस्तेमाल किया इन दोनों का, एनेंशियोमरिक एक्सिस निकाला डी माइनस एल से और आर एम निकाला हंड्रेड माइनस ई से। समझ गए बात को क्या है, मतलब ओवरऑल अगर मैं इस टेबल के बारे में बताऊँ तो इसमें सिर्फ हम ये कर रहे हैं कि एक डी है और एक एल है। अब कितना परसेंट एल कितने परसेंट डी के साथ मिलकर आर एम बना रहा है वो अपना आर एम हो गया, और डी में से कितना चला गया वो अपना एक्सिस में हो गया। इसी तरीके से हमने एल में भी किया, जरूरी थोड़ी डी हमेशा ज्यादा हो, एल भी ज्यादा हो सकता है, है ना। समझ गए बात को? तो ये टेबल नोट करो, फिर हम आगे बढ़ते हैं।
चलो बच्चों, ऑप्टिकल प्योरिटी और एनेंशियोमेरिक एक्सेस से रिलेटेड न्यूमेरिकल देख लो जरा किस टाइप के हो सकते हैं। ये दो वेरिएशन इसमें होते हैं, ध्यान से देखना। क्वेश्चन पढ़ो क्या है, बहुत सिंपल होते हैं। A sample of 2 bromobutane has an enantiomeric excess of 75% favoring the D enantiomer, ठीक है। What is the percentage of each enantiomer? तो मुझे एक बात बताओ, अगर मैं आपसे बोलूं D माइनस एल क्या होगा, यही तो होगा आपका 75%। भाई यही तो लिखते हो आप, परसेंटेज कैसे निकालते थे आप, देखो जरा एक्सिस का क्या बोला था मैंने, D में से L को माइनस कर दो, क्योंकि L वाला क्या करेगा, कुछ परसेंटेज D में से ले जाके आरएम बना देगा, तो जो एक्सिस में बचेगा वो कौन सा बचेगा, D माइनस एल, ठीक है, क्योंकि इन्होंने बोला है 75% फेवरिंग ऑफ D enantiomer, तो मैंने D माइनस एल लिखा, अगर बोलते फेवरिंग ऑफ L enantiomer तो मैं L माइनस डी लिखता, ठीक है। तो D enantiomer फेवर में है, ये वाली बात इसमें इंपॉर्टेंट है ना, फेवरिंग द डी एनेंशियोमर मतलब D वाला बड़ा है तो D का आगे लिखोगे, L बाद में लिखोगे, तो D माइनस एल 75 है। और हमें ये तो पता ही है कि D प्लस एल क्या होता है, D प्लस एल क्या होता है, 100 होता है, ये तो हम जानते ही हैं पहले से। तो अब क्या करो, इनको ऐड कर दो, ठीक है, दो इक्वेशन बन गई ना, इक्वेशन वन इक्वेशन टू, अब बचपन की बात है यार, ये तो सॉल्व कर ही लोगे, x minus y x plus y वाली। तो इसको ऐड कर दो तो ये टू डी आ जाएगा, two D is equal to one seventy five, तो डी कितना आ जाएगा, 8, सही ना, पॉइंट या eight seven point five, eighty seven point five percent. तो जो डी आ गया वो कितना आ गया, eighty seven point five percent. अगर मैं उसको रख दूं कहां पर, यहां पर रख दूं या यहां पर किसी भी एक में रख दो, तो एल तुम्हारा आ जाएगा यहां से 12.5%, सही है। तो डी आ गया 87.5% और एल आ गया 12.5%। अब इसका मतलब समझ लो क्या है, 12.5% और 87.5% डी और एल था। अब अपन चलेंगे टेबल में, टेबल में हम यहां से स्टार्ट कर देते। अब ये 12.5% एल वाला यहां से डी से भी 12.5 ले लेगा, 12.5 और 12.5 मतलब 25, 25% का आरएम बन जाएगा और 75% एक्सेस में आ जाएगा। क्यों, दिस माइनस दिस करते हो ना, तभी तो ये आता है। समझ गए बात को, बेसिक चीजें हैं ये। चलो आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन। अब mixture contain 3 gram of plus 2 bromobutane, मतलब डी वाला, प्लस मतलब D, and 2 gram of minus 2 bromobutane मतलब L. What is the rotation of the mixture? Mixture का रोटेशन चाहिए तो याद करो अभी अपन ने एक फॉर्मूला लिखा था क्या, optical purity is equal to या enantiomeric excess is equal to alpha, क्या लिखा, लिखा था हमने, मिक्सचर डिवाइडेड बाय अल्फा क्या लिखा था, प्योर। तो प्योर का अल्फा आपको क्वेश्चन में गिवन है, क्यों देखो जरा, गिवन अल्फा प्लस आइसोमर मतलब ये प्योर होता है, सिर्फ प्लस या सिर्फ माइनस लिखा है तो वो प्योर होता है, ठीक है। तो ये मुझे पता है, ऑप्टिकल प्यूरिटी मैं निकाल लूं, एनेंशियोमेरिक एक्सेस में निकाल लूं तो मेरा अल्फा मिक्सचर आ जाएगा। ऑप्टिकल प्यूरिटी या एनेंशियोमेरिक एक्सेस कैसे निकलेगा, ऑप्टिकल प्यूरिटी निकालने के लिए मैं डी और एल का अलग-अलग परसेंटेज निकाल लेता हूं और डी माइनस एल कर दूंगा तो मेरे पास ऑप्टिकल प्यूरिटी आ जाएगी। तो ऑप्टिकल प्यूरिटी कैसे निकालते हो आप, एनेंशियोमेरिक एक्सेस जिसको हम बोलते हैं, कैसे निकलता है, डी माइनस एल। डी कैसे निकालोगे, डी आएगा आपका आ, देखो इसका वेट दिया है ना, मॉलिक्यूलर फॉर्मूला तो सेम ही है, मतलब मॉलिक्यूलर वेट सेम होगा, तो मोल का फ्रैक्शन ले लो या वेट का फ्रैक्शन सेम आएगा, तो मोल फ्रैक्शन की बजाय आप वेट फ्रैक्शन भी लोगे तब भी सेम रहेगा। तो ये कितना है तीन डिवाइडेड बाय टोटल वेट कितना है तीन प्लस दो, ठीक है, और इंटू हंड्रेड, तो ये कितना आ गया आपका three by five, three by five हो गया आपका कितना सिक्सटी परसेंट। डी आ गया, एल कितना आ गया, अगर ये सिक्सटी है तो ये two by two plus three into hundred, ये आपका फोर्टी परसेंट ही आएगा और क्या है ना। तो डी है सिक्सटी, एल है फोर्टी, तो ई ई कितना हो जाएगा सिक्सटी माइनस फोर्टी कितना हो गया ट्वेंटी परसेंट। तो एनेंशियोमेरिक एक्सिस ट्वेंटी परसेंट आ गया। तो अब मैं यहां पुट कर रहा हूं ऑप्टिकल प्यूरिटी में, तो यहां से अल्फा मिक्सचर आ जाएगा, यहां पुट कर देता हूं मैं, है ना, कितना बीस, ध्यान से देखना, is equal to alpha mixture upon pure का कितना है ट्वेंटी थ्री इंटू हंड्रेड, ठीक है, इसको सॉल्व कर लो, point two into twenty three कितना हो जाएगा तेईस का double forty six, four point six आ जाएगा। तो अल्फा मिक्सचर आ गया आपका फोर पॉइंट सिक्स, और डी वाला एक्सेस में तो अल्फा भी प्लस में आएगा आपका, ठीक है। क्या बात थी यहां पर, फिर से सुन लो क्या किया, ऑप्टिकल प्यूरिटी या एनेंशियोमेरिक एक्सिस इस फॉर्मूले से भी निकलता है। अब आपको इसमें ऑप्टिकल प्यूरिटी अलग से निकालनी थी, वो कैसे निकालोगे, मोल फ्रैक्शन या वेट फ्रैक्शन से निकाल लिया करो, क्योंकि मॉलिक्यूलर वेट तो सेम ही है। अल्फा मिक्सचर निकालना, प्योर का दिया है ट्वेंटी थ्री, ठीक है, तो ट्वेंटी थ्री आप पुट करो, ऑप्टिकल प्यूरिटी आप डी माइनस एल से निकाल ही लोगे, डी कैसे निकलेगा, मोल फ्रैक्शन या वेट फ्रैक्शन से निकाल लिया करो ये, ठीक है। तो डी माइनस एल कितना ट्वेंटी आ गया, एनेंशियोमेरिक एक्सिस ट्वेंटी परसेंट क्या हो गई, ऑप्टिकल प्यूरिटी हो गई। अगर इसी क्वेश्चन में पूछते हैं आपसे बताओ आरएम कितना है, इसका चालीस है इसका साठ है, तो इसका चालीस इसका चालीस ले जाएगा, मतलब एट्टी परसेंट आ जाएगा आपका क्या आरएम, और सिक्सटी माइनस फोर्टी ट्वेंटी परसेंट आपका प्योर डी आ जाएगा, मतलब प्योर आपका एनेंशियोमेरिक एक्सिस आ जाएगा। अब मैं आपको बताता हूं ये वाली जो चीजें हैं ये सिर्फ और सिर्फ जेई एडवांस के लिए। कौन सी वाली, एनेंशियोमेरिक एक्सिस और Optical Rotation. बस आपको करना क्या है, नीट और जेईई मेन वाले Optical Rotation का वो पहला वाला फॉर्मूला ध्यान रखना, कौन सा वाला, स्पेसिफिक रोटेशन वाला। क्या, alpha is equal to theta upon CL, जो मैंने एक सिंपल सा न्यूमेरिकल कराया था, कॉन्सेंट्रेशन निकाल के लेंथ वगैरह दे देंगे तो उतना आपसे पूछा जा सकता है। एनेंशियोमेरिक एक्सिस वाली चीज है ये सिर्फ और सिर्फ जेई एडवांस वाले ही इस पर ध्यान दें, जेईई मेन वाले और नीट वाले बिल्कुल भी इस चीज पर फोकस ना करें इस पर, मतलब जो एनेंशियोमेरिक एक्सिस वाला टॉपिक था अपना, ठीक है। बाकी सिंपल स्पेसिफिक रोटेशन आपको निकालना आना चाहिए जेई और नीट वाले, ठीक है। चलो इसको नोट करो फिर आगे बढ़ते हैं। चलो बच्चों तो आगे बढ़ते हैं और कुछ एक्स्ट्रा टॉपिक्स जो बचते हैं उसको कवर कर लेते हैं फटाफट से, ठीक है। बेसिक एलिमेंट्री आइडिया होना चाहिए इन टॉपिक्स के बारे में। जैसे हम एलिमेंट ऑफ सिमेट्री पढ़ते थे तो उसमें हमने दो पढ़ी थी, कौन कौन सी, पीओएस और सीओएस। अब हम पढ़ेंगे AOS, एक्सिस ऑफ सिमेट्री और एक alternate axis of symmetry. Basic idea आपको होना चाहिए कैसे चेक करना है। बहुत सिंपल सी डेफिनेशन लिख दी मैंने, लिख-, देख लो जरा एक बार क्या है। The imaginary axis along which if a molecule is rotated by 360 by n, then same structure of molecule reappear. मतलब कोई एक ऐसी एक्सिस चूज करो जिसमें मॉलिक्यूल को घुमाओ तो सेम स्ट्रक्चर बने, उसको एक्सिस ऑफ सिमेट्री बोलने लगोगे। जैसे सपोज आपके पास लिखा है, आ, C N axis of symmetry, तो सी एन का मतलब क्या है, थीटा होना चाहिए 360 बाय एन। जैसे आप बोलते हो C one axis of symmetry, तो थीटा क्या है, 360 बाय 1, और हर एक मॉलिक्यूल 360 डिग्री पे घूम ही जाता है ना, सेम ही आ जाता है। तो C one axis of symmetry ऐसे देखते हैं। C two axis of symmetry कैसे देखना है, 360 बाय 2 मतलब 180। C three axis of symmetry कैसे देखना है, थीटा कितना घुमाना है आपको, 360 बाय 3 मतलब 120। C four axis of symmetry theta कितना घुमाना है, 360 बाय 4 मतलब 90 डिग्री एंड सो ऑन, इस तरीके से। और किसी भी एक मॉलिक्यूल में एक से ज्यादा AOS हो सकती है, इस बात को लिख भी लो। क्या, one molecule, one molecule may have greater than one या मोर देन वन AOS, ठीक है, ये ध्यान रखना, एक से ज्यादा एक्सिस ऑफ सिमेट्री हो सकती है। किसी मॉलिक्यूल में पर्टिकुलर अगर आपसे पूछ लें कि भाई सी थ्री है सी टू है, तो वो चेक करना होता है। जैसे फर्स्ट वाला एग्जांपल देखना, एसिटिलीन मॉलिक्यूल है। अब इस मॉलिक्यूल में आप गौर से देखो, अगर मैं ये वाली एक्सिस ले लेता हूं, कौन सी, ये वाली एक्सिस ले लेता हूं, तो मॉलिक्यूल क्या है, मॉलिक्यूल अगर इस एक्सिस के अराउंड में घुमाऊंगा मॉलिक्यूल को तो रिपीट हो जाएगा। इसका मतलब मैंने क्या करा, ये एक्सिस ली और इसी के अराउंड घुमा दिया, तो थीटा क्या है, जीरो है। तो आप इसको क्या बोलोगे, C infinity axis of symmetry. क्या बोलोगे, C infinity axis of symmetry. इस तरीके से होता है। जैसे आप देख लो एक बार, इनसे समझ लो बॉन्ड लाइन स्ट्रक्चर से। जैसे ये है आपका, ध्यान से देखना जरा, कार्बन कार्बन एच एच और बीच में ट्रिपल बॉन्ड। तो अगर मैं आपको इसके अलाउंग घुमा के दिखाऊं, देखो घूम रहा है ये, अगर मैं इसके अलाउंग घुमा के दिखाऊं तो मॉलिक्यूल वैसा ही रिपीट हो रहा है ना, ठीक है। तो एंगल कितना घुमाया मैंने, कुछ नहीं, जीरो डिग्री, ठीक है, इसी एक्सिस के अराउंड घुमा दिया, इसी एक्सिस के अराउंड, है ना। इसी तरीके से सेकंड वाला देखना जरा, समझना बात को। सेकंड वाले में मैं क्या करूं, ध्यान से देखना, अगर मैं ये वाली एक्सिस ले लूं, कौन सी वाली, ये एक्सिस ऐसी, और मॉलिक्यूल को घुमा दूं ऐसे, कैसे, ऐसे, कितना घुमा दूं मॉलिक्यूल को, 180 डिग्री ऐसे घुमा दूं, ठीक है। तो मॉलिक्यूल पकड़ के अगर मैं ऐसे घुमाऊंगा तो रिपीट होगा क्या, चेक करो जरा। अगर मैं तो सोच रहा हूं एक एक्सिस ऑफ सिमेट्री अगर मैं ऐसा ले लूं, कैसा, ऐसा वाला, बताओ जरा, इसको ऐसा लिया और इसको अपन ने कैसा घुमा दिया, ऐसा, तो रिपीट होगा क्या 180 डिग्री पर, बताओ जरा। अगर मैं इसको ऐसे घुमाता हूं 180 डिग्री, मतलब मैंने मॉलिक्यूल को इस तरीके से घुमा दिया, बॉन्ड लाइन स्ट्रक्चर से ज्यादा अच्छे से क्लियर होगा, ध्यान से देखना जरा, कौन सा है ये, ट्रांस वाला है, ऐसा, देखो ध्यान से देखो जरा, इससे ज्यादा अच्छे से क्लियर हो जाएगा। क्या है ये? मॉलिक्यूल है और क्या है? कार्बन कार्बन, ध्यान से देखना, कार्बन कार्बन, ये कार्बन है, ये कार्बन है, H H C L C L, ठीक, carbon carbon H H C L C L. अगर मैं इस एक्सिस के अलोंग, कैसा, ऐसे, इस एक्सिस के अलोंग कितना घुमाना मुझे, 180 डिग्री, ठीक है, ध्यान से देखना जरा। अगर मैं ऐसे घुमा दूं ऐसा, देखो रिपीट हो गया, देख लो आप बिल्कुल सामने से, थोड़ा तो दिमाग चलाओ, देखो ऐसा रखा था ये, अभी देख लो कैसा है, ऐसा ही रिपीट हो जाएगा 180 डिग्री घुमाऊंगा तो। देखो ये, ये देखो 180 डिग्री घुमाने पर रिपीट हो रहा है ये मॉलिक्यूल, और किस एक्सिस के अलोंग हो रहा है, इस वाली एक्सिस के अलोंग, ऐसे 180 डिग्री घुमाने पर रिपीट हो रहा है, किसके, इस एक्सिस के अलोंग। तो अगर मैं ऐसे एक पॉइंट बना के दिखा देता हूं ऐसा, मतलब इस एक्सिस के अलोंग, इस वाली एक्सिस के अलोंग 180 डिग्री घुमाने पर रिपीट हो रहा है, तो मैं क्या बोलूंगा इसको, ऐसे लिख देता हूं मैं, और इसको बोलूंगा C two axis of symmetry. Molecule में एक से ज्यादा और भी एक्सिस ऑफ सिमेट्री हो सकती है, हम बस चेक कर रहे हैं, कुछ एक्सिस ऑफ सिमेट्री चेक करनी आनी चाहिए। तो अगर मैं इस पॉइंट के अलोंग, मतलब इस एक्सिस के अलोंग, देखो ऐसा रखा था ये, 180 डिग्री घुमा रहा हूं, देखो रिपीट हो गया, रिपीट हो गया, रिपीट हो गया, रिपीट हो गया, आ गया समझ में? ऐसे चेक करते हैं, बहुत आसान है। अगला देखो जरा थर्ड वाला, ध्यान से देखना, कहां गया, अच्छा इसी में ही कर देते हैं ना, ये ट्रांस एक्सिस बना देते हैं इसका। ये टॉपिक क्या है, उतने ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बस आपको एक्सिस ऑफ सिमेट्री वगैरह चेक करना आना चाहिए, ठीक है। लॉजिकली Optical Isomerism हमने खत्म कर लिया है, बस अब ये एक दो एक्स्ट्रा टॉपिक बचे, इनको भी कवर कर लेते हैं, ठीक है। चलो इधर आ जाओ, देखना जरा ध्यान से। अगर मैं ये वाली एक्सिस ले लूं, कौन सी वाली, ये वाली, और इस एक्सिस के अराउंड 180 डिग्री घुमा दूं, देखो इस एक्सिस के अराउंड 180 डिग्री घुमा दूं ऐसा, देख लो अब आप सामने से देख लो, इस एक्सिस के अराउंड 180 डिग्री घुमा दूं तो मॉलिक्यूल रिपीट हो रहा है ना। इसका मतलब अगर मैं ये वाली एक्सिस लेता हूं और 180 डिग्री घुमाता हूं तो क्या बोलूंगा, C two axis of symmetry, 180 घूम रहा है ना, ये वाला है, है ना। अगला देखना जरा, ये जो थ्री मेंबर रिंग है वो कुछ ऐसी है, थ्री मेंबर रिंग कुछ ऐसी है, ये इस तरीके से रखिए, कैसे समझोगे, डार्क में बना है तो सीएल ऊपर है, डैश में बना है तो सीएल नीचे है। अगर मैं इस एक्सिस के अलोंग इस एक्सिस के अलोंग 180 डिग्री घुमा दूं तो मॉलिक्यूल रिपीट हो जाएगा, देखो सही है ना। अगर मैं इस एक्सिस के अलोंग 180 डिग्री घुमा दूं तो मॉलिक्यूल रिपीट हो रहा है, देख लो। फिर से 180 घुमा दूं, इधर भी घुमा सकते हो, ऐसा नहीं कि ऐसे घुमाओ, ऐसे भी घुमा सकते हो, घुमाना है बस आपको, है ना। 180 डिग्री देखो जरा, ये ऊपर है ये नीचे है, ध्यान से देखना। 180 घूमने के बाद क्या होगा, ये 180 घूम गया, ये ऊपर आ गया नीचे, सिमेट्री आ गई ना। इसका मतलब अगर मैं इस एक्सिस के अलोंग रोटेट कर दूं, इस वाली एक्सिस के अलोंग आप ऐसे रोटेट कर रहे हो तो डैश वाला डार्क में आ जाएगा, डार्क वाला डैश में चला जाएगा। इसका मतलब ये भी C two axis of symmetry है, ऐसे चेक करना है ना। अगला देखो जरा, चार की रिंग वाला, चार की रिंग है और चार मिथाइल ऊपर लगे हैं, देख लो ऐसा है ये, चार की रिंग हो गई और चार मिथाइल ऊपर लगे, यहां कुछ नहीं लिखा है मतलब मिथाइल होता है। तो ध्यान से देखो, अगर मैं इस एक्सिस के अलोंग, ये इस एक्सिस के अलोंग, कौन सी वाली, इस वाली एक्सिस के अलोंग अगर 90 डिग्री घुमाऊं, देखो घूम गया, इधर ऊपर रखता हूं, देखो इस एक्सिस के अलोंग अगर 90 डिग्री घुमाऊं, देखो 90 90 फिर 90, सामने से देख लो, देखो ऐसा है, बिल्कुल सामने से देखो, ये घूमा 90, आगे सेम, और देखना ये घूमा 90 सेम, ये 90, समझ रहे हो, मतलब 90 डिग्री घुमाने पर सेम आ रहा है। किस एक्सिस के अलोंग, इधर अगर मैं परपेंडिकुलर इस बोर्ड के रख दूं तो 90 डिग्री घुमाने पर कौन सी एक्सिस ऑफ सिमेट्री आ रही है, सी फोर, ये वाला है वो, है ना। इस तरीके से आप और भी मॉलिक्यूल में चेक कर सकते हो, ऐसा कोई दिक्कत थोड़ी है भाई, कोई भी मॉलिक्यूल आपके पास आ जाए। चलो एक एग्जांपल और लिख लो भाई, अगर मान लो इनऑर्गेनिक मॉलिक्यूल आ गया ऑर्गेनिक की जगह, तब भी आप बता सकते हो ऐसा। देखो बी के साथ तीन सी एल लगा दिए, ध्यान से देखना जरा, मैं इसका एक स्ट्रक्चर बना के बता रहा हूं आपको। बी के साथ तीन सी एल, बी के साथ तीन सी एल, ठीक है, ध्यान से देखना, एक ये हो गया भैया दो, और एक और कहां गया, हाँ ये हो गया तीन, ऐसा है, ठीक है। बीच वाला क्या हो गया, बोरोन, ये सी एल, ये सी एल और ये सी एल, ठीक है, ऐसा है ये, ठीक है। अब आप मुझे बताओ, मैं इस एक्सिस के अलोंग, इस वाले के अलोंग अगर मैं 120 घुमाऊं, देखना ये घूम गया 120, अगर ये ऐसा रखा है, ऐसे समझ लो, इससे कंपेयर करा लो, बीच वाला B C L C L C L तीन लगे हैं, ठीक है, ऐसा है ये। तो अगर मैं इसको 120 घुमाता हूं तो रिपीट हो गया, देखो सामने से देख लो, ये मॉलिक्यूल जो मेरे हाथ में है और वो बना है सेम है, क्लियर, बीच में B C L C L C L. अगर मैं 120 डिग्री घुमाऊं, देखना ये घूम गया 120, ये घूम गया 120, ऐसे घुमाते जाओ 120, तो 120 पे रिपीट होता जाएगा। देखो ये 120 पे रिपीट होता जाएगा। इसका मतलब कौन सी एक्सिस ऑफ सिमेट्री है, सी थ्री। भाई 120 पे कौन सी होती है, सी थ्री। तो अगर मैं इस एक्सिस के अलोंग, यहां पर एक पॉइंट बना देता हूं, इस एक्सिस के अलोंग अगर घुमाते जाऊं ऐसे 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 ऐसे, कितना 120, तो कौन सी मिलेगी, C three axis of symmetry. मतलब आपको करना क्या है, बेसिक आइडिया बस ध्यान रखना, ऐसा इमेजिनरी एक्सिस आप चूज करो कि आप किसी पर्टिकुलर एंगल से घुमाते हो तो मॉलिक्यूल रिपीट हो जाना चाहिए, ठीक है। और वो कौन सी वाली सिमेट्री आप लिखोगे, इसके अकॉर्डिंग लिखोगे, एंगल के अकॉर्डिंग, समझ गए। नोट करो इसको, फिर अल्टरनेट एक्सिस ऑफ सिमेट्री पे चलते हैं, लिख लो इसे। चलो बच्चों आगे बढ़ते हैं। अल्टरनेट एक्सिस ऑफ सिमेट्री या rotation reflection axis of symmetry क्या है, बेसिक डेफिनेशन पढ़ लो। If a molecule is rotated along with imaginary axis by 360 by n, ठीक है, ये तो अपन एक्सिस ऑफ सिमेट्री में भी करते थे, लेकिन इसमें और एक्स्ट्रा क्या है, and after rotation a mirror is placed perpendicular to the axis of rotation. मतलब यहां क्या करना है, पहले आपको रोटेट करना है किसी एक्सिस के अराउंड और फिर मिरर इमेज लेनी है, ठीक है। If this reflection is just like the same original structure, then the axis of rotation is called AAOS और RRAOS। मतलब आपको पहले क्या करना है, आपको पहले एक्सिस ऑफ सिमेट्री जैसा चलना है, मतलब आपको एक एक्सिस लेनी है जिससे मॉलिक्यूल को घुमाना है और फिर उस एक्सिस के परपेंडिकुलर मिरर रखना है। कैसे रखोगे, इधर देखना जरा। अगर मैं आपसे बोलूं, ध्यान से देखना, अगर मैं आपसे बोलूं मेरे पास ये एक्सिस है, ध्यान से देखना जरा, अगर मैं इस एक्सिस के अलोंग मॉलिक्यूल को घुमाता हूं तो मॉलिक्यूल मुझे कुछ ऐसा दिखेगा। इस एक्सिस के अराउंड 180 घुमा रहा हूं, 180, ठीक है, ऐसा कर रहा हूं 180। तो अगर मैं इसको 180 घुमा रहा हूं तो ऐसा दिखेगा भाई, 180 घुमाए ऐसा दिखेगा ना, आप देख लो, अभी बनाया था, कहां गया, ये रहा, ध्यान से देखना, जैसे ये है, बहुत ध्यान से, अगर मैंने ध्यान से समझना, ऐसा रखा था ये, मतलब ये दोनों मिथाइल मान लो और इधर एच लगे होंगे, ठीक है, ऐसा रखा था ये, इधर एच लगा होगा, इधर एच लगा होगा, और ये दोनों मिथाइल मतलब ट्रांस है, ट्रांस एल्कीन है, ट्रांस टू ब्यूटीन है। अब मैं आपको क्या कर रहा हूं, आपको बोल रहा हूं कि इस एक्सिस के अराउंड 180 घुमा दो, कितना घुमा दो, 180, मतलब आपको ऐसा दिखेगा, ऐसा, भाई 180 घुमा दिया ना, ध्यान से देख लो जरा, ऐसा था, 180 घुमाना है, ये हो गया भैया ऐसा, घुमा दिया 180। अब ये जो एक्सिस मैंने ली है, जो मार्कर आपको दिख रहा है, ये एक्सिस है, इसके परपेंडिकुलर मिरर लगा दो यहां पे इस जगह, तो इसके परपेंडिकुलर मिरर लगाओगे तो अब आपको ये मिरर इमेज ऐसा दिखेगा, ऐसा, और ये स्ट्रक्चर और पहला वाला स्ट्रक्चर सेम हो गया। फिर से समझना जरा क्या क्या किया मैंने, पहले मैंने इस एक्सिस के अलोंग 180 घुमा दिया तो ये घूम गया 180, और फिर मैंने इसकी मिरर इमेज ले ली, ये तो आ गया सेम। इसका मतलब अगर मैं यहां पर इस जगह मिरर लगाऊंगा, क्या लगाऊंगा? मिरर लगाऊंगा, तो मुझे मिरर इमेज कैसी दिखेगी वो देखना जरा। मुझे जो मिरर इमेज दिखेगी वो जस्ट लाइक फर्स्ट दिखेगी। देखो तो पहले मैंने घुमाया कितना, 180, और फिर मैंने उसका मिरर इमेज लिया तो ऐसा आया। इसका मतलब ये एक्सिस ऑफ सिमेट्री कौन सी है, 180 घुमाने पर 2 वाली है। अब ये यहां पर सी की जगह एस लिख देते हैं, ध्यान रखना, यहां बोलते हैं एस एन, और थीटा क्या होता है 360 बाय एन। तो यहां 180 घुमाया आपने तो एन आपका 2 है, तो इसको बोलूंगा मैं क्या, S two axis of symmetry. क्या बोलूंगा, S two axis of symmetry. C बोलते हैं एक्सिस ऑफ सिमेट्री के लिए, और यहां पर अल्टरनेट एक्सिस ऑफ सिमेट्री के लिए वर्ड यूज करते हैं एस टू। तो मैं क्या बोलूंगा, S two axis of symmetry in this, मतलब अल्टरनेट एक्सिस ऑफ सिमेट्री को हम एस लिखते हैं, एक्सिस ऑफ सिमेट्री अगर सिंपल है तो हम उसको सी लिखते हैं, ठीक है। इसको देखना जरा, इस मॉलिक्यूल के बारे में मैं बोल रहा हूं, इसको मैं क्या कर रहा हूं, 90 डिग्री घुमा रहा हूं। कैसे, इस एक्सिस, पहले आप मैंने ये एक्सिस पकड़ी, कौन सी, ये जो बोर्ड के परपेंडिकुलर है, तो मैं 90 घुमाऊंगा ऐसे, 90 घुमाऊंगा मतलब ये इधर आ जाएगा, ये इधर आ जाएगा, ये इधर आ जाएगा, ये इधर, तो आपको कुछ ऐसा दिखेगा। ध्यान से देखना, मैं 90 घुमा रहा हूं एंटी क्लॉकवाइज, तो ऐसा दिखेगा ए बी बी ए, इधर ए, इधर बी, और इधर बी, इधर ए। भाई 90 डिग्री घुमाने का मतलब क्या हो गया, ये कार्बन इधर, ये कार्बन इधर, ये कार्बन इधर, ये कार्बन इधर, ऐसे दिख रहा है आपको, देखो। और अब मैं क्या कर रहा हूं, मिरर लगा रहा हूं ऐसा परपेंडिकुलर। भाई जो एक्सिस थी आपकी वो कौन सी थी, ये थी ना, आपने कितना घुमाया 90 डिग्री, यहां कितना घुमाया था 180 डिग्री, ठीक है। और अब अगर मैं इसकी मिरर इमेज लूंगा तो ये मॉलिक्यूल पूरा का पूरा पलट दो, मतलब मिरर इमेज ले लो, तो मिरर में आपको कैसा दिखेगा, आपको मॉलिक्यूल के बॉन्ड पलटे हुए मिलेंगे, ऐसे देखना ध्यान से। इधर आएगा ए बी, इधर आएगा क्या बी ए, इधर क्या आएगा बी ए, बॉन्ड चेंज कर दो, ऊपर का नीचे, नीचे का ऊपर, ए बी। अब चेक करो जरा, अब पहला स्ट्रक्चर और तीसरा स्ट्रक्चर क्या है, सेम ही है ना, मतलब ये अल्टरनेट एक्सिस ऑफ सिमेट्री कौन सी वाली 90 डिग्री है, तो थीटा कितना रखना पड़ेगा आपको, थीटा 90 रख दो तो एन क्या आ जाएगा 4, मतलब S four axis of symmetry, alternate axis of symmetry S four, कौन सी वाली एस फोर। फिर से समझ लो क्या करा मैंने, इस मॉलिक्यूल को 90 डिग्री घुमाया एंटी क्लॉकवाइज और फिर मैंने मिरर लगा दिया, मतलब पहले मेरे पास ऐसी एक्सिस थी और उसके परपेंडिकुलर मिरर लगा दिया, और मिरर लगा दिया तो वो पूरा का पूरा पलट गया, मतलब पहला और लास्ट वाला क्या आ गए, सेम आ गए। इसका मतलब क्या बोलूंगा मैं इसको, अल्टरनेट एक्सिस ऑफ सिमेट्री। तो बेसिक एलिमेंट्री आइडिया आपको होना चाहिए अल्टरनेट एक्सिस ऑफ सिमेट्री और एक्सिस ऑफ सिमेट्री का। इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट भी नहीं है, अगर आप छोड़ना चाहो तो कोई दिक्कत भी नहीं है, मतलब उतना इंपॉर्टेंट ये नहीं है, ठीक है, ये ध्यान रखना, ठीक है। चलो इसको नोट करो फिर आगे बढ़ते हैं।
चलो बच्चों, तो जैसा कि हमने Optical Isomerism कंप्लीट कर लिया है, अब हम इससे रिलेटेड क्वेश्चन करेंगे, ठीक है। तो ये आपका असाइनमेंट है आज का, असाइनमेंट 10 ऑप्टिकल पार्ट 6 का। मैं आपको हिंट देता हूँ क्वेश्चन की अटेम्प्ट करना आप, इजी क्वेश्चन है, ज्यादा कुछ है भी नहीं आज के क्वेश्चन में, बस ये है कि नंबर थोड़े ज्यादा हैं, बाकी कुछ बचा नहीं है अब इसमें। क्वेश्चन नंबर 15 देखेंगे। क्वेश्चन नंबर 15 में आपसे क्या बोला है, which of the following compound might be useful to the chemist trying to increase the optical purity of D sample. तो पहली बात यह कि आपको कंपाउंड वही वाला यूज करना है जो पहले से ऑप्टिकली एक्टिव हो। ऑप्टिकल एक्टिव रिएजेंट डालोगे तब जाके आप ये काम कर पाओगे। तो आपको ये चेक करना है ए वाला, बी वाला, सी वाला और डी वाला में से कौन सा ऑप्टिकली एक्टिव है। ए और डी तो साफ-साफ इनएक्टिव दिख रहे हैं मुझे, बस आप बी और सी को चेक कर लेना आर एस से। आप ये चेक कर लेना कि बी और सी में से कोई एक मेजो आएगा और दूसरा वाला ऑप्टिकल एक्टिव आएगा, बस ये होगा। तो आपको क्या चेक करना है, आर एस चेक करना है। आर एस कैसे निकालोगे, सी ओ एच अगर डार्क में है तो उसका एच डैश में ले लेना, और सी ओ एच अगर डैश में है तो उसका एच डार्क में ले लेना, और डैश डार्क का आपको आराम से निकालना आता है, हमने सीखा है पर्सपेक्टिव फॉर्मूले में। समझ गए बात को, क्या निकालना है, आर एस निकालना है आपको, ठीक है। किस ऑप्शन में निकालना है, बी और सी में, ए और डी तो आपके कट गए, तो आर एस निकालो आप, ठीक है, और चेक कर लो मेजो है कि नहीं है। अगर मेजो नहीं होगा तो ऑप्टिकल एक्टिव है, इसलिए आप ये वाला कंपाउंड यूज कर सकते हो। क्वेश्चन नंबर 21, 21, 21 में क्या कह रहे हैं, the बाइनेफ्थॉल B N P is. आप जरा गौर से देखो, उन्होंने क्या ऐसा स्ट्रक्चर बना रखा है, जो उन्होंने स्ट्रक्चर बनाया है उसमें राइट साइड ऊपर वाली रिंग में डार्क करके दिया है और लेफ्ट साइड नीचे वाली रिंग जो है वो भी डार्क करके दिया है। मतलब ये अबव द प्लेन है दोनों ही, तो सिमेट्री कहीं से आ नहीं सकती। अगर सिमेट्री नहीं आ सकती इसका मतलब ये ऑप्टिकली एक्टिव है, इसमें कोई कायरल सेंटर नहीं है या कायरल कार्बन वगैरह कुछ नहीं है, लेकिन ऑप्टिकली एक्टिव है। इस टाइप के कंपाउंड के Isomerism को बोलते हैं हम एट्रोप Isomerism. अंदर कहीं लिखा नहीं होगा तो आप लिख लेना इसमें एट्रोप Isomerism, ठीक है, जिसमें क्या हो, प्लेन ऑफ सिमेट्री हो लेकिन कायरल सेंटर ना हो, ठीक है, उसको एट्रोप Isomerism की कैटेगरी में हम रखते हैं, बेंजीन रिंग वगैरह होती है। तो क्वेश्चन नंबर 21 हो गया। 23, 23 में कह रहा था maximum number of stereo isomer that could exist for the compound below. तो आपको क्या चेक करना है, इनमें से चेक कर लो कायरल सेंटर कौन कौन से हैं, क्योंकि ये Optical Isomerism से रिलेटेड मैंने आपको बताया था, अगर कंपाउंड में सिर्फ कायरल कार्बन ही प्रेजेंट है तो आपको स्टीरियो आइसोमर मतलब ऑप्टिकल आइसोमर निकालना है। तो इसमें एन की वैल्यू लिख देता हूं, बाकी आप फॉर्मूला लगा लेना। एन कितना है, मुझे 4 कायरल सेंटर इसमें दिख रहे हैं और इसमें सिमेट्री भी दिख रही है। लेफ्ट से और राइट से दोनों तरफ से आओ तो मॉलिक्यूल में हर जगह सिमेट्री है, तो सिमेट्रिकल का फॉर्मूला लगाना है जब एन क्या होता है, ई वन वाला, ठीक है। अब आप कर लोगे इसको। 29, 29 में कह रहा है which pair of salt would have identical solubility in methanol. बहुत बढ़िया, सॉल्युबिलिटी मतलब फिजिकल प्रॉपर्टी, और किसकी फिजिकल प्रॉपर्टी सेम होती है? एनेंशियोमर्स की। किसकी? एनेंशियोमर्स की। तो आप क्या चेक करो, एनेंशियोमर चेक कर लो, ठीक है, कि कौन कौन से पेयर एनेंशियोमर पेयर बना रहे हैं। मतलब आपको जैसे सपोज, सपोज फर्स्ट वाला मैं लेता हूं तो उसमें आरएस निकाल लो और किसी दूसरे तीसरे चौथे में भी आरएस निकाल लो, एक का आर दूसरे का एस हो जाएगा तो एनेंशियोमर हो जाएगा, क्योंकि कायरल कार्बन एक ही है। ऐसा आपको दो कंपाउंड के लिए करना है, ठीक है, मतलब एनेंशियोमर चेक करना है एक तरीके से आपको। आइडेंटिकल सॉल्युबिलिटी मतलब एनेंशियोमर्स की फिजिकल प्रॉपर्टी क्या होती है, सेम होती है। क्वेश्चन नंबर 30 पे चलते हैं, टिक करते जाएं यहाँ पे, है ना। क्वेश्चन नंबर 30 क्या कह रहा है, the following compound differ in respect of the their chemical and physical property, nothing, the direction in which they rotate the PPL, their interaction with molecule. अब आप एक बार बताओ, दोनों कंपाउंड को गौर से देखो तो एक कंपाउंड में डार्क है तो दूसरे में वही डैश हो गया, देखो ऐसा हर जगह हो रहा है, कॉन्फ़िगरेशन स्विच हो रहा है, मतलब ये आपस में एनेंशियोमर हो जाएंगे, और एनेंशियोमर की प्रॉपर्टीज आपको पता है, बस आप लगा देना आंसर। तीसवा हो गया, मतलब ये भी एनेंशियोमर्स हैं। 44, क्वेश्चन नंबर 44 में क्या कहना है इनका, how many isomers are possible for the following molecule. अच्छा देखो, अब इन्होंने देखो क्या कर रखा है, ये डबल बॉन्ड का और रिंग का ये कॉम्बिनेशन इवन में आ गया, और एन ये आपका इवन वाला मतलब ओ आई एग्जिबिट करेगा, और एक राइट साइड जो आपको डबल बॉन्ड अकेला पड़ा हुआ दिख रहा है वो जी आई एग्जिबिट करेगा। तो यहाँ एन की वैल्यू क्या लगाओगे, 2, और 2 की पावर एन आपका टोटल स्टीरियो आइसोमर का फॉर्मूला लग जाएगा, तो आंसर आ जाएगा। एन टू कैसे लिया मैंने, एक स्टीरियोजेनिक एरिया तो ये वाला हो गया, रिंग और डबल बॉन्ड इवन हो गया तो ओ आई करेगा यहाँ पे, और एक जो इंडिविजुअल डबल पड़ा हुआ है राइट साइड सी ओ एच के पास वाला वो जी आई करेगा। तो 58 पे चलते हैं। What is the maximum number of stereoisomer possible for discordermolide? अरे कुछ नहीं यार, सीधा सीधा सा है, कायरल सेंटर ले लो और जो जीआई एग्जिबिट कर रहे हैं डबल बॉन्ड वो ले लो, और कहीं से सिमेट्री तो है नहीं, इतना बड़ा मॉलिक्यूल है, कहीं से सिमेट्री नहीं है, तो 2 की पावर एन वाला फॉर्मूला ही आपको इसमें लगाना है। बस एन क्या लेना है आपको, स्टीरियोजेनिक एरिया। क्या लेना है, स्टीरियोजेनिक एरिया। स्टीरियोजेनिक एरिया कैसे पता चलेगा, जो कायरल कार्बन है वो लेना है, मतलब कायरल सेंटर लेना है, ठीक है, और जीआई वाला एग्जिबिट करेगा। यहां स्टीरियो सेंटर नहीं है, ध्यान रखना, स्टीरियोजेनिक एरिया है, तो chiral centre plus GI, GI वाले जैसे डबल बॉन्ड एग्जिबिट कर रहा होगा कोई एक आध डबल बॉन्ड, तो एक लेंगे उसको, दो नहीं लेंगे। स्टीरियो सेंटर में उसको दो काउंट करते थे, ध्यान रखना। तो जब भी एरिया निकालो तो कायरल सेंटर के साथ जीआई चेक कर लेना कहां कहां एग्जिबिट हो रहा है, तो वो एरिया एक काउंट होगा, ठीक है। 65, क्वेश्चन नंबर 65 में क्या कहना है? The number of all the possible stereoisomer formed by the given compound is. देखो सीधी सी बात है, जो ऊपर मिथाइल लगा है और नीचे मिथाइल लगा है उन दोनों को डार्क कर दो और उन दोनों को डैश कर दो, मतलब दोनों डार्क दोनों डैश, दो ये हो गए। एक डार्क एक डैश करोगे तो ऊपर वाला डार्क नीचे वाला डैश कर लो, या फिर नीचे वाला डार्क ऊपर वाला डैश कर लो, उसमें सेंटर ऑफ सिमेट्री आ जाएगी आपकी, है ना। तो ये बना के देख लेना आप। 71, 71 में क्या कहना है? Natural occurring substance the constitution, how many may have the this constitution. मतलब आपको क्या करना है यार, यही वाला काम है, सेम एज 58, सेम एज 58, क्योंकि सिमेट्री नहीं है, स्टीरियोजेनिक एरिया चाहिए, कायरल सेंटर देख लेना और डबल बॉन्ड ले लेना जो जीआई एग्जिबिट कर रहे हो, ठीक है। 73, the total number of stereoisomer possible for 2,3 dichlorobutane, 2,3 dichlorobutane ना, हाँ ठीक है, ये सिमेट्री वाला केस हो गया आपका भाई, आप यहां से चलो और यहां से चलो, मॉलिक्यूल में हर जगह सिमेट्री आ रही है, मतलब सिमेट्री वाला केस है और दो कायरल है। वैसे इसका आंसर 3 होता है, याद है मुझे, आप निकाल के देख लेना कैसे। एन ई वन हो गया, क्यों, ये कायरल और ये कायरल, एन दो है तो एन ई वन है और सिमेट्री, मतलब इस जैसा हो जाएगा 23 जैसा। 86, 86 में कहना how many different stereoisomer are possible for the given compound. ये मैंने क्लास में क्वेश्चन कराया है, बस सीएल की जगह मिथाइल है, याद करो ना, डबल फिर एक कायरल है फिर डबल है, मतलब अगर तुम्हें स्टीरियो आइसोमर पूछा है और कायरल कार्बन भी क्वेश्चन में दिया हुआ है और जीआई भी एग्जिबिट कर रहा है, तो हम डायरेक्ट फॉर्मूला नहीं लगाते, बना के देखना पड़ता है। से, जैसे Z R E Z S E इस टाइप से हमने बना के देखे थे, तो एक बार आप चेक कर लें जो मैंने क्वेश्चन कराए थे, ठीक है, सिमिलर वही क्वेश्चन है। 96, 96 में क्या कहना था, molecular formula of the diphenyl methane. अच्छा ये क्वेश्चन स्ट्रक्चरल आइसोमर का है, छूट गया था तो दोबारा मैंने दे दिया आपको। आपको क्या करना है, एच हटा के सीएल लगाना है। आप कहां कहां से एच हटा के सीएल लगा सकते हो, देखो कहां कहां से एच हटा के आप सीएल लगा सकते हो, ऐसा है ना। देखो एक यहां से, अब यहां से हटाओ एच, या यहां से, यहां से, यहां से, बात बराबर है, तो एक ये, एक ये वाला, अब यहां से हटाओ, यहां से हटाओ, यहां, यहां से हटाओ या यहां से हटाओ, ये बराबर, और एक ये वाला यहां से हटाओ, यहां से हटाओ, बात बराबर, तो चार आंसर आएगा इसका, है ना। 101, total number of stereoisomer of the compound, 1 bromo 3 chlorobutane, butane ये हो गया, 1 पर ब्रोमो आ गया, 3 पे क्लोरो आ गया, बस एक ही कायरल है तो 2 की पावर 1, सीधा सीधा ऐसे करना है। 102, 102 में total stereoisomer 1 3 dichloro cyclohexane, cyclohexane ये हो गया, और 1 पर सीएल और 3 पर सीएल, 1 3 डाइक्लोरो। देखो सिमेट्री दिख रही है आपको, और एक ये कायरल, एक ये कायरल, सिमेट्री में एन हो गया 2, मतलब ये वाला जो है सेम, इसका भी आंसर यही आएगा, सेम है 73, 102 73 सेम है। 104, 104 टोटल तो कंपाउंड टू फोर डाइक्लोरो हेप्टेन, एक दो तीन चार पांच छह सात, टू पर और फोर पर डाइक्लोरो हेप्टेन, सिमेट्री नहीं है, दो कायरल, टू की पावर टू फोर डायरेक्ट, मतलब ये स्टीरियो आइसोमर के क्वेश्चन है, बना लोगे ये तो आप, आसान है। 108 वाला एक काम करते हैं, इसको हटा देते हैं पहले, फिर 108 से आपको आगे कंटिन्यू बता देते हैं। अरे बहुत आसान क्वेश्चन है, इस बार जेई में भी क्वेश्चन आया था, एक बार करना आप लोग ट्राई। डी राइथ्रोस दिया था उन्होंने और एनेंशियोमर डायस्टेरोमर आइडेंटिकल वाला पूछा था, मैंने आपको क्लास में बताया था क्या कि अगर दो कायरल कार्बन है तो आंसर तीन में से कोई होता है, या तो एनेंशियोमर होता है या डायस्टेरोमर या फिर आइडेंटिकल। तो आप उसमें से आरएस चेक कर लेना और आरएस से आप कर लोगे, फटाफट से आंसर आ जाएगा आपका, ठीक है। वैसे इस बार का पेपर कई सालों से टफ आया है, इस बार का जो पेपर है पहले कई सालों से टफ पेपर आया है, लेकिन क्वेश्चन का लेवल बहुत अच्छा था। मतलब आप लोग अटेम्प्ट करना क्वेश्चन, जो जो टॉपिक हमने पढ़ रखे हैं, अच्छा लगेगा आपको, अंदर से अच्छी फीलिंग आएगी। 108 calculate enantiomer excess of mixture containing 6 gram 2 butanol and 4 gram minus 2 butanol. मैंने आपको 2 ब्रोमो ब्यूटेन लेके तो करवाया था यही क्वेश्चन, ठीक है। तो 108 वाला अपन कर चुके हैं भाई। अपन ने मोल फ्रैक्शन, मैंने बोला था मोल फ्रैक्शन लो या मास फ्रैक्शन लो, चलेगा, कोई दिक्कत नहीं। तो वही करोगे six upon six plus four into hundred, ये क्या आ जाएगा, और दूसरा 100 में से माइनस करके लिख देना, बस उसी से ही आ जाएगा। एनेंशियोमर एक्सेस डी माइनस एल करके निकालते थे। 108 हो गया। 111, 108 कर चुके हैं अपन, है ना, इसलिए मैं डिटेल में आपको नहीं बता रहा हूँ, पीछे मैंने करवाया आपको। Triple one, pure S butanol has specific rotation this, a sample of 2 butanol prepared in the lab. अरे बहुत बढ़िया, अरे अरे ये वही वाला है, alpha sample upon alpha pure into 100, optical purity वाला, याद करो, ये भी क्वेश्चन हम कर चुके हैं, ठीक है। बस वैल्यू यहाँ कुछ अलग है तो बस वो पुट कर देना। 113 total number of stereo isomer, बहुत बढ़िया। क्या चेक करना है आपको स्टीरियो आइसोमर के लिए? स्टीरियोजेनिक एरिया चेक करना है। क्या? स्टीरियोजेनिक एरिया मतलब कायरल सेंटर ले लेना और जीआई कहाँ एग्जिबिट हो रहा वो ले लेना। तो एक ऊपर जीआई एग्जिबिट हो रहा और दो कायरल सेंटर है इसमें, है ना, तो 2 की पावर 3 हो जाएगा, 8 आंसर हो जाएगा। रिंग के अंदर वाला डबल नहीं करेगा, क्यों? 5 मेंबर रिंग है वो, 8 वाली करती है, 8 वाले में साइक्लोएल्कीन वाली केस लग जाता है जीआई के लिए, 5 की डबल बॉन्ड नहीं करती है ना, ध्यान रखना ये। इसके बाद चलेंगे क्वेश्चन नंबर 121 पर, 113 हो गया। 121 वाला क्वेश्चन नंबर 121 क्या कहता है? ये कहता है number of stereoisomer formed by the, अरे यार बहुत बढ़िया, यही same to same, same as 113, बस आप फॉर्मूला क्या लगाओगे, सिमेट्री है इसमें, है ना, सेम एज 113, बस सिमेट्री वाला फॉर्मूला लगाना है, ठीक है, सिमेट्रिकल मॉलिक्यूल है ये।
One two two, one two two वाला देखना जरा, one two two, one two two में क्या कह रहा था, number of stereoisomer formed by, अरे फिर से वही वाली बात, कायरल सेंटर मतलब स्टीरियोजेनिक एरिया देखो और करते जाओ, ये सेम ही है, ठीक है। स्टीरियोजेनिक एरिया देखो, सिमेट्री देखो, फॉर्मूला लगाओ, ठीक है। One sixty one, one sixty one वाले में क्या कह रहे हैं, कहां गया वन सिक्सटी वन, हाँ, which of the following compound will rotate the PPL. Symmetry check कर लो किसमें, साफ साफ दिख रहा है, पहले में प्लेन ऑफ सिमेट्री सीधे ही दिख रहा है, आ, सी वाले में भी दिख रहा है, डी में भी दिख रहा है, बी में नहीं दिख रहा, तो बी आंसर है। सिमेट्री से चेक करना है ना, मतलब ऑप्टिकल एक्टिविटी चेक करनी है। One eighty, one eighty, one eighty में क्या कहना है, which of the following is chiral. अरे यार ये तो घर की चीजें हैं, मतलब Isomerism जो कायरलिटी है वो डेली लाइफ में, जैसे इसमें पूछा आपसे सेलफोन, स्पाइरल, स्टेयरकेस, सीजर वगैरह, तो वो सब क्या है आप वैसे ही चेक कर सकते हो ना। जैसे मान लो आपसे बोला है कि एक जूता या एक चप्पल वो कायरल है क्या, तो उसका एक मिरर इमेज बनाओ और सुपर इंपोज हो रहा है कि नहीं हो रहा है तो वो चेक कर लो, ठीक है। तो ये सब आप कर सकते हो, डेली लाइफ के ऑब्जेक्ट हैं वो तो आप जानते ही हो। One eighty four, one eighty four ध्यान से देखना। वन एट्टी फोर में क्या कहना है, which of the following is correct for the given compound. अच्छा, it possesses centre of symmetry, centre of symmetry तो कहीं से नजर नहीं आ रही क्योंकि पूरा मॉलिक्यूल प्लेन में है, हाइब्रिडाइजेशन जो है वो sp2 है, बस बीच वाले का sp3 hybridisation है, बाकी पूरा मॉलिक्यूल किसमें है, नहीं बीच वाले का भी हाइब्रिडाइजेशन sp, हाँ बस बीच में एक सेंटर पर कार्बन है उसका sp3 है, और ये सारी की सारी रिंग एक दूसरे से जुड़ी है, तो ये पूरा का पूरा प्लेन है, तो ये तो प्लेन में तो आ ही जाएगा। और एक्सिस ऑफ सिमेट्री कौन सी है, अगर तुम इसको 120 डिग्री घुमाओगे एंटी क्लॉकवाइज या क्लॉकवाइज मॉलिक्यूल को सामने से पकड़ के, तो तुम्हें C3 मिलेगी, C4 नहीं मिलेगी। सेंटर ऑफ सिमेट्री भी नहीं है, प्लेन ऑफ सिमेट्री है इसमें, और पीओएस है तो कायरल नहीं है, ठीक है। One eighty five, one eighty five में क्या कह रहे हैं, एक्सिस ऑफ सिमेट्री चाहिए और कोएक्सियल प्लेन ऑफ सिमेट्री, मतलब उसी एक्सिस पर प्लेन ऑफ सिमेट्री भी चाहिए, तो बिल्कुल मिल जाएगी आपको, बस चेक कर लो आप। जैसे मैं एक चेक करके बता देता हूं, सपोज ये मैं ले लेता हूं, बी ऑप्शन बता रहा हूं, यहां सीएल है, यहां सीएल है। अगर मैं इस एक्सिस के अराउंड घुमाऊं, इस एक्सिस के अराउंड घुमाऊं तो घूम जाएगा, सिमेट्री आ जाएगी। और यही मैं प्लेन ऑफ सिमेट्री भी ले लूं, यही प्लेन ले लिया मैंने, तो ये दोनों सिमिलर है, मतलब प्लेन ऑफ सिमेट्री आ जाएगी इसमें। ऐसी चेक कर लेना। बाकी one ninety two, one ninety two फिर से वही वाली बात, देखो आ गए जूते, किताब, पेंसिल, जूतों का पेयर, सीजर का पेयर, क्या है, कायरल है या ए कायरल है। बहुत आसान है ये सब चेक करना। एक जूता अगर रखा है तो उसका mirror image non superimposable है, लेकिन दो जूते रखे हैं तो एक अगर डी में घुमाएगा तो दूसरा एल में घुमाएगा, तो वो ए कायरल हो जाएंगे। मतलब इस तरीके से आप सोच लेना।
बुक, अगर आपके पास बुक है तो बुक क्या हो जाएगी, बुक क्या हो जाएगी, एकायरल सिमेट्री है उसमें, मतलब ये सब चेक करना आप जानते ही हो। 193 calculate the total number of stereo isomer, अरे बहुत बढ़िया। लेकिन उन्होंने ये बोला when alkene having trans config, alkene को फिक्स रखना, अल्कीन को डिस्टर्ब नहीं करना। फिर से ध्यान से, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन हो गया। कई लोग इसमें स्टीरियोजेनिक एरिया में क्या लेने लगते हैं, दो तो कायरल लेने लगते हैं। देखो ऐसा कई लोग क्या करते हैं, इसमें गलती करते थे, क्वेश्चन पूरा नहीं पढ़ते जल्दीबाजी में। भाई तुम्हें यहां पर सिर्फ दो एरिया लेने हैं, ये चेंज नहीं करना, ये तो ट्रांस में ही रखना है, है ना। तो एन टू ले लोगे तो टू की पावर टू आ जाएगा, कोई सिमेट्री तो है नहीं, तो चार आंसर आ जाएगा आपका। इस तरीके से आपको अटेम्प्ट करने थे, ठीक है। तो फिर से मैं आपसे बोल देता हूं कि जो भी असाइनमेंट आपको मिल रहा है अच्छे से उसको सॉल्व करते जाएं बढ़िया तरीके से। हिंट तो मैं दे ही देता हूं क्वेश्चन की, और मैक्सिमम क्वेश्चन तो आप बना ही लोगे, बस कुछ दो चार क्वेश्चन ही होते हैं जिसमें थोड़ा दिमाग लगाना है, बाकी मैक्सिमम क्वेश्चन आपसे बन जाएंगे अगर आपने लेक्चर बहुत अच्छे से देखा है। तो फिर से बोल रहा हूं, आप अच्छे से नोट्स बनाओ, बढ़िया तरीके से रिवाइज करो। Isomerism जितना अपन ने पढ़ा है, जेई एडवांस का कितना भी टफ पेपर आ जाए कभी भी आने वाले सालों में, तो जितना Isomerism मैंने पढ़ा है इससे बाहर शायद ही जाए, क्योंकि इस बार का पेपर सबसे ज्यादा टफ माना गया, उसमें भी अपना Isomerism का क्वेश्चन सीधा डायरेक्ट आया, एराइथ्रोज वाला जो मैंने आपको करवाया था, है ना, डाइस्टेरियोमर एंड एनेंशियोमर जो निकालते थे अपन दोनों में, फिशर डैश वेज में, ठीक है। तो वो इस टाइप के क्वेश्चन है एग्जाम में। अगर कभी भी टफ आए पेपर तो आपको टेंशन नहीं लेनी, अगर आपने अच्छे तरीके से मेरे लेक्चर देख रखे हैं तो आपको केमिस्ट्री में टेंशन नहीं लेनी, हमेशा केमिस्ट्री बचाती है। इस बार भी देखो यही हुआ, फिजिक्स और मैथ में लोगों की वाट लग गई, लेकिन केमिस्ट्री से थोड़ा बहुत लोगों को राहत महसूस हुई, है ना। और इस बार का वैसे भी कट ऑफ वगैरह तो बहुत खतरनाक जाने वाला है, मतलब बहुत ही डाउन जाएगा। मतलब मुझे ये लगता है कि अगर 20-25% भी कट ऑफ गया तो बहुत बड़ी बात है, मतलब इतना ही जाएगा, इससे मतलब ऊपर नहीं जा सकता। पेपर बहुत टफ था इस बार का। तो आप लोगों ने जो जो चैप्टर पढ़े उनको अच्छे से एक बार ट्राई करो, क्वेश्चन जो भी आ रहे हैं आप उनको देखो, पेपर आपके पास अवेलेबल हो ही गया होगा, तो आप जो चैप्टर पढ़ चुके हो उसके क्वेश्चन अटेम्प्ट करो, बहुत अच्छे तरीके से फ्रेम करे हुए क्वेश्चन आए हैं, है ना। चलो फिर मिलते हैं अपन नेक्स्ट लेक्चर में, बढ़िया तरीके से पढ़ते रहो, मस्त रहो, स्वस्थ रहो।